नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar Incredible IAS Academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है ये आधुनिक इतिहास से शुरू हो रहा सीरीज, और ये जो है तीन सीरीज में लाएंगे क्योंकि यहाँ साढ़े तीन सौ के आसपास क्वेश्चन है, तो हंड्रेड हंड्रेड करके तीन सीरीज में लाएंगे। और ये अब तक के BPSC प्रीलिम्स में जितने भी क्वेश्चन हिस्ट्री के आधुनिक भारत से पूछा गया है, सारे क्वेश्चन को व्याख्या सहित आपको बताएंगे, ताकि यहां से कम से कम 40 से 50% क्वेश्चन जो है कहीं ना कहीं रिपीटेड आता है। तो अगर इस वीडियो को ध्यान से और एक एक क्वेश्चन पे आराम से इसको अंदर तक ले जा लीजिएगा तो ये बड़ा कमाल करने वाला है सीरीज। और दोस्तों जैसे ही लॉकडाउन समाप्त होगा उसके बाद आपके अंदर कहीं ना कहीं किसी न किसी कोचिंग की दीवानगी पैदा होगी। तो ऐसे में एक बेहतरीन ऑप्शन है sure success civil services classes, जहां BPSC के बदलते पैटर्न के अनुसार से ही हम लोग बच्चे को पढ़ाने से ज्यादा सिखाने पे फोकस रखते हैं। प्रीलिम्स हो या मेंस हो, दोनों में ग्रुप डिस्कशन चलता है, इसीलिए क्योंकि कभी भी आपको इंटरव्यू से बाहर ना निकलना पड़े। और डेली क्लासेज होती है, पर डे टेस्ट होता है, वीकली टेस्ट होता है, और सबसे बड़ी बात, सबसे कम फीस में आपके पैसों से ज्यादा आपके सपनों की परवाह करता है। अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स में अपना नाम अपना नंबर छोड़ दीजिए, मैं ऑलरेडी आपसे कांटेक्ट कर लूंगा। चलिए दोस्तों आज का सेशन स्टार्ट करते हैं जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है, आधुनिक भारत का इतिहास, जहां से 20 से 25 क्वेश्चन डेफिनेटली हमेशा हर साल रहता है। अगर इस सीरीज को आप शुरू से अंत तक इसकी हर एक एक बात को आप अंदर तक के ले जाइएगा तो आपको समझ में आ जा-, आ जाएगा कि आसानी से 20 से 25 क्वेश्चन में 17 से 18 क्वेश्चन सही किया जा सकता है। और आज आपको यह भी देखने की कोशिश करना है कि कहां पे डेट इशू पूछ रहा है, क्योंकि आपको डर लगता है ना सर बहुत सारा डेट का यहां झमेला होता है। सर क्वेश्चन देखिए और क्वेश्चन देख के मुझे बताइएगा कि कहां डेट है। और ऐसे भी 150 क्वेश्चन में 100 ही क्वेश्चन तो बनाना होता, 100 में ही तो हमारा सिलेक्शन होता, 50 क्वेश्चन तो ऐसे भी छोड़ा जाता है। तो कुछ ऐसा डेट वाला इशू होता तो उसको तो छोड़ा ही जाता, वो तो आपको क्या किसी को भी नहीं आता है जो हार्ड क्वेश्चन होता। तो इसलिए बस आज देखिए कि किस टाइप से क्वेश्चन पूछ रहा है, ताकि आपको पता चल जाए कि ये ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है जहां से आयोग हमेशा क्वेश्चन पूछता है। तो चलिए दोस्तों आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे जो दिख रहा है वो है कर्जन वाइली की हत्या के आरोप में किसे मृत्युदंड दिया गया था? तो इसका सही आंसर होगा मदन लाल ढींगरा को। अब देखिए यहां पे जो लिखा हुआ sixty third BPSC prelims exam 2070, ये आप देखिएगा क्योंकि ये मैं बोलूंगा नहीं और ऑप्शन आपको खुद ही पढ़ना होगा, क्योंकि ये भी नहीं बोलूंगा, अगर ये बोलना शुरू करूंगा तो वीडियो ज्यादा लंबा और बोरिंग हो जाएगी, फिर आपको मजा आएगा। लेकिन व्याख्या मैं हर एक क्वेश्चन का कर दूंगा। चलिए इसकी व्याख्या देख, देखते हैं इस क्वेश्चन का क्या है। वाइली की हत्या 1 जुलाई 1909 में अमृतसर से आए इंजीनियरिंग के एक विद्यार्थी मदन लाल ढींगरा ने गोली मारकर कर दिया। वाइली जो थे वो भारत मंत्री के बॉडीगार्ड के रूप में नियुक्त हुए थे और 17 अगस्त 1909 को मदन लाल ढींगरा को फांसी की सजा दे दी गई थी। किसकी? तो वाइली की हत्या के जुर्म में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। महात्मा गांधी ने राष्ट्रीय भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्षता की थी? यह हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, आप किसी भी पीसीएस में उठा के देख लिया हर बार, और हर बार स्टूडेंट गलत करते हैं। तो इसका सही आंसर होगा 1924 में अधिवेशन की अध्यक्षता किया था महात्मा गांधी ने। आइए इसकी डिटेल को जानते हैं। दिसंबर 1924 में बेलगांव में कांग्रेस के, ध्यान रखिएगा, बेलगांव में कांग्रेस के उनचालीसवें वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता में महात्मा गांधी ने किया था। और इस अधिवेशन में एक प्रस्ताव के द्वारा यह निश्चित किया गया था कि गांधी जी के रचनात्मक कार्यों पर बल दिया जाए और इस अधिवेशन में गांधीदास समझौता का अनुमोदन भी किया गया था 1924 के अधिवेशन में। तो ध्यान रखिएगा, गांधीदास समझौता किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें कौन कैबिनेट मिशन के सदस्य नहीं थे? ये ऑप्शन में, तो इसका सही आंसर होगा बेबेल नहीं थे, बाकी पेंथिक लॉरेंस थे, स्टेफोर्ड क्रिप्स भी थे, वीएल अलेक्जेंडर भी थे। तो इसका सही आंसर होगा सिर्फ बेवेल जो थे ये नहीं थे। 24 मार्च 1946 को कैबिनेट शिष्टमंडल भारत आया, जिसमें तीन सदस्य थे। हमेशा क्वेश्चन पूछा, ध्यान रखिएगा, पहला जो थे लॉरेंस थे जो कि राज्य सचिव थे, दूसरा जो थे क्रिप्स थे जो कि व्यापार बोर्ड के प्रधान थे, और अलेक्जेंडर जो थे नौसेना विभाग के अधिपति थे। और कैबिनेट मिशन में बेवेल जो है सम्मिलित बिल्कुल भी नहीं थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नाउ और नेवर पंफलेट किसने लिखा था? ध्यान रखिएगा, नाउ एंड नेवर पैम्फलेट किसने लिखा था? अब इसका सही आंसर जो है इसके ऑप्शन को देखते हैं। इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रहमत अली ने लिखा है। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के एक छात्र चौधरी रहमत अली ने 1933 में लिखे एक पर्चे में, जिसका शीर्षक था अभी नहीं तो कभी नहीं, यानी कि नाउ या नौ और नेवर, अभी नहीं तो कभी नहीं, एक नया अस्मित के लिए एक अलग राष्ट्रीय दर्ज, राष्ट्रीय दर्जे की मांग की थी, जिसे उसने पाकिस्तान का नाम दिया था। पाकिस्तान की रचना निम्नलिखित प्रांतों के पहले अक्षर से किया गया था। पी यानी कि पंजाब, ए यानी कि अफगानिस्तान, के यानी कि कश्मीर, एस यानी कि सिंध और टी यानी कि बलूचिस्तान। बस इतना ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या, पांचवा नंबर क्वेश्चन देखिए, सती को गैर कानूनी किसने घोषित किया? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि विलियम बेंटिक के टाइम में जो है सती को गैर कानूनी घोषित किया गया था। जो हम लोग पढ़ते हैं गवर्नर जनरल, वहां से यह क्वेश्चन पूछा गया है। लॉर्ड विलियम बेंटिक ने दिसंबर अठारह में नियम 17 के द्वारा सती प्रथा के पर प्रतिबंध लगा दिया था। प्रारंभ में यह कानून केवल बंगाल के प्रेसिडेंसी में लागू किया था, शुरुआत में बंगाल में ही यह लागू किया गया था और धीरे धीरे फिर से इसे जो है 1980 सॉरी 1880 में आते आते इसमें क्या किया गया, बंबई और मद्रास के प्रेसिडेंसी में भी लागू कर दिया, क्योंकि उस समय तीन प्रेसिडेंसी थे, एक जो था बंगाल था, दूसरा मुंबई था और तीसरा मद्रास था, तीनों। लेकिन स्टार्टिंग में पहले बंगाल में लगाया गया और फिर धीरे धीरे आगे चलने के बाद 1880 आते आते बंबई और मद्रास दोनों में लगा दिया गया था। यानी कि शुरुआत किसके टाइम में हुआ था, हमेशा ध्यान रखिएगा, क्वेश्चन ये पूछा जाता, विलियम बेंटिंक के टाइम में सती प्रथा को गैर कानूनी घोषित कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो इसका सही आंसर जो होगा 1900 में पारित किया गया था। पंजाब भूमि हस्तांतरण अधिनियम 1900 में पारित किया गया था, जिसे कृषकों की भूमि को गैर कृषकों पर हस्तांतरित होना समाप्त हो गया था। जो कृषक की भूमि थी जिसमें गैर कृषक पर हस्तांतरित होना समाप्त हो गया था 1900 में। नेक्स्ट क्वेश्चन को चलते हैं, राज विभाग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? राज विभाग की स्थापना किसकी अध्यक्षता में की गई थी? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि सरदार पटेल के टाइम में हुई थी। आइए इसको विस्तृत से देख लेते हैं एक बार। माउंटबेटन ने घोषणा किया कि विभाजनोपरांत अस्तित्व में आए दो देश यानी कि भारत और पाकिस्तान में पड़ने वाले देसी रियायतों के प्रश्नों का निपटारा यानी कि पॉलिटिकल डिपार्टमेंट के स्थान पर स्टेट डिपार्टमेंट करेगी। अब नेहरू के रियासतों के एकीकरण के लिए स्टेट डिपार्टमेंट का कार्य कार्यभार जो है सरदार पटेल को सौंपा गया। सरदार पटेल ने 5 जुलाई 1947 को कार्यभार संभाला और पीबी मेनन उसके सचिव के रूप में जो है जिम्मेदारी संभाली थी। नेक्स्ट है, कुंवर सिंह राजा थे, कहां के राजा थे? तो इसका सही आंसर होगा जगदीशपुर के थे, बिहार के जगदीशपुर के जमींदार। और अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के नेतृत्वकर्ता बाबू कुंवर सिंह की मृत्यु अंग्रेजी सेनापति विलियम टेलर के पराजित होने के बाद में अठारह सौ अंठावन में हुई थी। और यह कुछ पुस्तक कुंवर सिंह के देहांत की तिथि जो है 28 अप्रैल उन्नीस सौ अंठा, सॉरी, अठारह सौ अंठावन भी बताती है। थोड़ा सा महीने का डिफरेंस है, लेकिन बस इतना ध्यान रखना है कि अठारह सौ अंठावन में जो है विलियम टेलर से पराजित होने के बाद में उनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, राजकुमार शुक्ल किस गांव के निवासी थे? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, मुरली भरहवा के। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत हमेशा ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है। अब राजकुमार शुक्ल पश्चिमी चंपारण जिले के मुरली भरहवा नामक गांव के निवासी थे। इन्होंने महात्मा गांधी को लखनऊ में मुलाकात करके चंपारण आने की अनुरोध किया था। गांधी जी ने चंपारण पहुंचकर नील की खेती के खिलाफ जो है सत्याग्रह पहला शुरू यहीं से किया। राजकुमार शुक्ल ही जो पहले थे, जहां पे चंपारण में जो है नील पे जबरदस्ती करने की ठीके हो गई थी। तीन कठिया पद्धति, यानी कि एक बीघा में तीन कट्ठे पे आपको नील की खेती करना अनिवार्य कर दिया गया था, जिससे किसानों की स्थिति बहुत हद तक खराब हो गई थी। तो इसी टाइम में यहां के एक राजकुमार शुक्ल थे जिन्होंने ल-, लखनऊ में जाके महात्मा गांधी से मुलाकात की और महात्मा गांधी से आग्रह किया कि आप चंपारण आइए, और चंपारण में किसानों की हालत बहुत खस्ती हो गई थी और यहीं पे महात्मा गांधी सबसे पहला जो सत्याग्रह शुरू किए थे वो बिहार के चंपारण से ही शुरू किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, किसने दुखी, दुखी आत्मा, दुखी हृदय जैसे पदनामों से तहत लिखकर चंपारण के किसानों की दुर्दशा पर प्रकाश डाला था? तो इसका आंसर होगा राजेंद्र प्रसाद ने। अब यहां तक जो हम लोग ने क्वेश्चन देख लिया, क्या कहीं पे आपको लगा कि कहीं डेट पूछ रहा है? फिर खामखा अपने दिमाग के अंदर ही तो डाल रहे हैं ना। किसी ने कह दिया सीनियर टॉपर ये वो कि भाई डेट याद कर लो, डेट याद, कहां है हिस्ट्री में डेट, जरा बताइए मुझे आप। हाँ एक दो तो रहेगा ही रहेगा, ऐसा नहीं कि नहीं रहेगा, लेकिन एक दो को छोड़ भी तो सकते हैं ना, सबको थोड़ी बनाना होता। डेढ़ सौ में हमें हंड्रेड क्वेश्चन पे ही तो सिलेक्शन होता है। बहुत बहुत मान लीजिए कि अगले बार होगा तो एक सौ पांच नंबर जाएगा, उससे ज्यादा नहीं जाने वाला, किसी भी हालत में जाने वाला, घट सकता बढ़ नहीं सकता, और बढ़ेगा तो एक सौ पांच से ज्यादा नहीं जाएगा। बाकी पैंतालीस क्वेश्चन कहां जाएगा, पैंतालीस क्वेश्चन को तो छोड़ना ही होगा आपको, तो पैंतालीस क्वेश्चन में यह सब रहता है। चलिए आइए इसकी चर्चा करते हैं। पीर मोहम्मद मुनीस के पीर मोहम्मद मुनीस ने दुखी, दुखी आत्मा, दुखी हृदय जैसे पदनामों में अपनी पुस्तक चंपारण की दुर्दशा बयां की और दुखी हृदय प्रताप तीन अप्रैल दो उन्नीस सौ सोलह को लिखकर चंपारण के किसानों की दुर्दशा पर प्रकाश डाला है। इनकी अन्य प्रमुख पुस्तक में चंपारण के अत्याचार प्रताप अट्ठाईस फरवरी उन्नीस सौ सोलह को चंपारण में महात्मा गांधी, हिंदू मुस्लिम लीग की एकता के इत्यादि थे। तो इसका सही आंसर जो होगा, सॉरी मैंने इसका गलत आंसर बता दिया, रियली सॉरी। इसका, इसका आंसर जो होगा पीर मोहम्मद मुनीस होगा, राजेंद्र प्रसाद नहीं होगा, सॉरी, पीर मोहम्मद मुनीस होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। ग्यारह नंबर, इनमें से कौन बिहार का या के किसान नेता थे? स्वामी विद्यानंद, स्वामी सहजानंद, सरदार वल्लभ भाई पटेल। एक तो स्वामी सहजानंद हो गए। अब आगे ऑप्शन जो है, और अब इसमें पूछता है कि कौन, तो इसमें तो केवल वही होंगे, डी ऑप्शन होगा, यानी केवल स्वामी सहजानंद जो थे वो किसान के नेता थे। अब बिहार किसान आंदोलन के प्रमुख नेताओं में स्वामी सहजानंद सरस्वती, यदुनंदन शर्मा, कार्यनंदन शर्मा और राहुल संकृत्यायन प्रमुख थे। ध्यान रखिएगा कौन कौन, तो सरस्वती यदुनंदन याद रखिएगा, कार्यनंदन याद रखिएगा, राहुल संकृत्यायन याद रखिएगा और सहजानंद याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारतीय उच्चायुक्त के पद पर सृजन किस अधिनियम से हुआ है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि भारत सरकार के अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में। यानी भारत सरकार के अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस में भारत के सचिव के कार्यभार को कम करने के लिए भारतीय उच्चायुक्त की नियुक्ति की गई थी और जिसका कार्य भारत सरकार के लिए अस्त्र शस्त्र और अन्य सामान का खरीदना, ठेका देना, व्यापारिक हितों का देखना, इंग्लैंड में पढ़ने वाले जो भारतीय विद्यार्थी हैं उनकी देखभाल करना और के कर्तव्य थे, और उच्चायुक्त के उसके सहायक के वेतन और व्यय भारत के साधनों में होना था।
नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, 1920 और 22 के असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में प्रचलित मान्यताओं में से एक थी कि उसकी जीत होगी क्योंकि गांधी, इसका सही आंसर है गांधी को अंग्रेज को हराने का तरीका पता था। बस यही था कि गांधी जी को पता था कि अंग्रेज को कैसे हराया जा सकता है। गांधी जी 1918 में गुजरात के अहमदाबाद में मिल मजदूरों की हड़ताल के सफल नेतृत्व किया था और वर्ष 1920 में उसके द्वारा ब्रिटिश सरकार के साथ अहिंसक और असहयोग में न सिर्फ वस्तुएं बल्कि भारत के अंग्रेजों के द्वारा संचालित संचालित उनकी मदद कर रहे थे। संस्थानों जैसे कि विधायिका, न्यायालय, कार्यालय, स्कूल का बहिष्कार भी शामिल था। और इस कार्यक्रम में न देश में जोश एक फूंक दिया था, विदेशी शासन का फंदा काट दिया गया था, हिंदुओं और मुसलमानों को भी एक साथ एक मंच पे लाके खड़ा कर दिया गया था। गांधी जी भी एक महामानव के रूप में उदय उनके कृत्यों के फलस्वरूप अंग्रेजी शासन के भय उत्पन्न होना शुरू हो गया था। बिहार के लोग में विश्वास उत्पन्न हुआ कि हमारी जीत होगी, क्योंकि गांधी जी को अंग्रेजों को हराने का सारे बुद्धि या कहिए तो सारे विवेक जो है, सारे तरीके जो है वो पता थे। गांधी जी के रचनात्मक कार्यों के जरिए अन्य भारतीय नेताओं के मुकाबले गांव में निवास करने वाले देश के 90% जनता से कि बहुत अधिक निकट आ गए थे गांधी जी। और इस प्रकार गांव में रहने वाले करोड़ों की आबादी में जागृति पैदा कर दी गई कि स्वराज की मांग और मध्यवर्गीय आंदोलन के स्तर को उठाकर देशव्यापी आदम आंदोलन के रूप में दे दिया जाए। अगर यहां पे यह चीज तो आप समझ गए, अगर इसको अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से थोड़ा जोड़ के देख लेते हैं, थोड़ा सा जोड़ते हैं, अगर उस टाइम में गांधी होते तो शायद हम अठारह सौ सत्तावन में ही आजाद हो जाते, क्योंकि वहां जो सबसे बड़ी कमी खिली वो कहीं ना कहीं नेतृत्वकर्ता की कमी दिखी। अगर नेतृत्वकर्ता होता तो शायद हम अठारह सौ सत्तावन, शायद क्या हंड्रेड परसेंट था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जीत गए होते, या उस टाइम में सारे लोग अगर अपना ना देखकर अगर हिंदुस्तान को देखते, सारे राजे रजवाड़े जो भी थे, गांव के छोटे किसान मजदूर जो भी मतलब छोटे तबके के लोग थे, अगर सारे के सारे हिंदुस्तान को देखते तो भी शायद जीत जाते, क्योंकि सब कोई अपना बचाने के चक्कर में था। अगर किसान को देखा जाए वो कहीं साहूकार से बचने के लिए उसे लड़ रहा था, लेकिन कोई भी अंग्रेजों की तरफ से लड़ाई नहीं कर रहा था कि अंग्रेजों के खिलाफ लड़ना है और इनको हराना। तो इसी वजह से था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हमने हार गया था। तो थोड़ा सा इसको चर्चा कर दी ताकि आपको दिमाग बने। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है? यहां ऑप्शन आपके पास में है, आप देख लीजिए, मैं डायरेक्ट आंसर आपको बताता हूं। इसका सही आंसर होगा अभी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति बता रहे थे, आ गया क्वेश्चन। अठारह सौ सत्तावन में दरभंगा, डुमराव, हटवा के महाराजों और उनके साथ जमींदारों ने आदमी तथा पैसे से अंग्रेजों की मदद की थी। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कौन कौन? तो दरभंगा, डुमराव, हटवा महाराजों और उनके जो साथी जमींदार थे वो आदमी और पैसे से अंग्रेज को मदद कर दिए थे। यही जो है ये कथन जो है बिल्कुल सही है, बाकी सारे कथन गलत है। क्या था कहानी, आइए थोड़ा सा डिटेल से चर्चा करते हैं। अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता संग्राम में बिहार के कुछ प्रमुख जमींदारों में से अंग्रेज के धन जन दोनों की बड़ी सहायता की थी। अंग्रेजों के इस प्रकार के मदद पहुंचाने वाले जमींदारों में दरभंगा, डुमराव और हटवा के जमींदार शामिल थे। नेक्स्ट आते हैं, लॉर्ड सिन्हा ने 1921 में कहां के गवर्नर पद से त्यागपत्र दिया था? तो इसका सही आंसर होगा बिहार और उड़ीसा। सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा का जन्म 24 मार्च अठारह को बंगाल के बीरभूम के रायपुर में हुआ था। 1908 को बंगाल के एडवोकेट जनरल नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय थे। ध्यान रखिएगा, सत्येंद्र प्रसन्नो सिन्हा जो थे 1908 में बंगाल के एडवोकेट जनरल नियुक्त होने वाले प्रथम भारतीय थे। 1920 में बिहार और बंगाल के गवर्नर नियुक्त हुए थे 1920 में, जो प्रशासन के उच्च पद पर प्राप्त करने वाले प्रथम भारतीय वो कहलाए। और स्वास्थ्य कारणों के कारण इन्हें 1921 में अपने पद से इस्तीफा दे देना पड़ा। 20 में पद को पकड़े और 21 में स्वास्थ्य की वजह से त्याग दे दिए। और 4 मार्च 1928 को इनकी मृत्यु हो जाती है, यानी कि 7 साल के बाद फिर इनकी मृत्यु हो जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 16 नंबर क्वेश्चन। 16 नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, किसके प्रयत्न से बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा श्री दीप नारायण सिन्हा सिंह जी से के कारण जो है बिहार प्रांतीय कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन हुआ, क्योंकि इनका जो दूसरा अधिवेशन 9 और 10 अप्रैल 1909 को भागलपुर में संपन्न हुआ था। ध्यान रखिएगा कहां संपन्न हुआ था, अगर अगली बार क्वेश्चन पूछ दे हो सकता है तो आपको बताना होगा भागलपुर में हुआ था जो है दूसरा अधिवेशन इनका। और इसके अध्यक्ष डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे। अधिवेशन में जीके गोखले और श्री खेरे के विशेष उपस्थिति थे, इसलिए ऑप्शन बी जो होगा वो सही होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, हजारीबाग में बिहारी स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस का 16वां अधिवेशन हुआ था, तो 1921 में हुआ था। यानी कि बिहारी स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस की 16वां अधिवेशन 1921 में हजारीबाग में संपन्न हुआ था। नेक्स्ट है सम्राट शाह आलम द्वितीय। सम्राट शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल, बिहार तथा उड़ीसा की दीवानी क्या है प्रदान की थी, तो इसका सही आंसर होगा 1765 में। 1765 में क्या थी कहानी, इसको थोड़ा सा डिटेल से समझ लेते हैं।
इलाहाबाद की दूसरी संधि होती है। इलाहाबाद, आप तो एक चीज तो समझ में आ रहा होगा कि बक्सर की जो हार होती है, पलासी की हार होती है, उसके बाद पलासी की हार तक में हम लोग थोड़ा सा डिटेल से समझ लीजिए। पलासी की हार तक तो हम लोग समझते हैं कहीं ना कहीं अंग्रेज षड्यंत्र से जीतते हैं और यह सही बात है, लेकिन जैसे ही बक्सर की हार हो जाती है, एक साइड से अंग्रेज रहते हैं, दूसरे साइड से जो है मीर कासिम रहता है, ध्यान रखिएगा, और एक स-, एक मीर कासिम रहता है, अवध का नवाब जो है शुजाउद्दौला रहता है, और तीसरा जो है बादशाह शाह आलम रहते हैं। ये तीनों एक साथ लड़ते हैं, अंग्रेज अकेले दूसरे साइड से रहते हैं। लेकिन ये बक्सर का युद्ध जो है हम हारते हैं, और बक्सर का युद्ध जैसे ही हारते हैं तो ये डिसाइड हो जाता है कि अब हम जो है कहीं ना कहीं हमारी स्वतंत्रता चली गई है और हम गुलामी की जंजीर में आके फंस चुके हैं अंग्रेजों के। ये तो क्लियर हो जाता। अब यहां पे जब हारते हैं तब इन्हें संधि होती है, और जो संधि होती है वो इलाहाबाद की संधि होती है, यही बक्सर के युद्ध में। अब इलाहाबाद की दूसरी जो संधि होती है वो 1765 में होती है। शाह आलम को अंग्रेज संरक्षण में ले लिया। शाह आलम अब जो है अंग्रेज संरक्षण में ले लेता शाह आलम को, बादशाह होते हैं, और इन्हें इलाहाबाद में रखा गया। इलाहाबाद के इलाहाबाद तथा कारा के जो क्षेत्र नवाब ने छोड़ दिए थे शाह आलम को वो चीज मिल गया। 12 अगस्त 1765 को फरमान द्वारा मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने कंपनी को बंगाल, बिहार और उड़ीसा की दीवानी अस्थायी रूप से दे दिया। उसके बाद हार तो गए थे, हारे थे, संधि हुई थी, और इसी संधि में शाह आलम ने क्या किया, बिहार, बंगाल और उड़ीसा की दीवानी जो है अंग्रेजों को सौंप दी गई, जिसके बदले में कंपनी ने सम्राट को जो है 26 लाख रुपया दिया जाना था। इसके बदले में कंपनी जो है सम्राट को 26 लाख रुपया देता तथा निजामत व्यय के लिए कंपनी को 53 लाख रुपया देना था। और इस समय रॉबर्ट क्लाइव जो था ईस्ट इंडिया कंपनी का जो बंगाल का वो गवर्नर था इसी टाइम में, और यहां बंगाल का युद्ध हो रहा और इस टाइम में क्या, सॉरी बक्सर का युद्ध हो रहा है, इस टाइम में रॉबर्ट क्लाइव जो है वहां का गवर्नर था। शाह आलम द्वितीय का संपूर्ण जीवन आपदाओं से ग्रस्त रहा। उसे 1778 में, ध्यान रखिएगा 1788 में अंधा कर दिया गया। शाह आलम द्वितीय के समय में 1803 में दिल्ली पर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था। इसी के टाइम में, शाह आलम द्वितीय के टाइम, तो कभी पूछ सकता है कि दिल्ली पे जो अधिकार अंग्रेजों का हुआ उस टाइम में कौन था शासक, तो शाह आलम द्वितीय, याद रखिएगा 1803 में। और शाह आलम द्वितीय तथा उसके दो अधिकारी यानी अकबर द्वितीय और बहादुर शाह द्वितीय ईस्ट इंडिया कंपनी के पेंशन भोगी के मात्र बनकर रह जाते हैं। यहां से अंग्रेजों का अस्तित्व जो है धीरे धीरे क्या होता है, समाप्ति के कगार पे चला जाता है। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद तो खेल ही खत्म हो जाता है। बहादुर शाह जफर जिसको जब उठा के रंगून भेज के समाप्त कर दिया जाता है, उसके बाद से अंग्रेजों का राज शुरू हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। द्वैत शासन का जनक किसे माना जाता है? द्वैत शासन का जनक, तो इसका सही आंसर होगा ये कौन होगा, लियोन कार्टिस।
लियोन कार्टिस जो है द्वैत शासन का जनक माना जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है और हर बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। कार्टिस द्वैत, द्वैत मतलब क्या? दो, दुविधा, दुविधा क्या होगा? काटना पड़ेगा। ऐसे ही बस याद करने का एक ट्रिक निकाल लीजिए। द्वैत मतलब क्या होता है? दुविधा, द्वैत मतलब क्या किया जाएगा? दुविधा अगर है तो काटो, यानी कार्टिस, याद हो गया, अब कभी जिंदगी में नहीं भूलिएगा। द्वैत शासन का ये क्या है? जनक माने जाते हैं। भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रांतों में दोहरी शासन प्रणाली आरंभ कर दी गई और इसमें प्रांतीय विषयों को दो भागों में बांट दिया गया, आरक्षित विषय और हस्तांतरित विषय, दो भागों में बांट दिया गया। आज भी देखिए तो हमारा क्या द्वैत शासन है, एक जो है केंद्र की सत्ता हमारे ऊपर चलती है और दूसरा जो है राज्य की सत्ता चलती है, सेम टू सेम है। और उस टाइम में याद रखिएगा इसके जनक कौन माने जाते हैं, तो कार्टिस, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम रेलवे लाइन किस ब्रिटिश गवर्नर के टाइम में बिछाई गई थी? तो इसका डलहौजी के टाइम में, रेलवे हो, डाकघर हो, तार हो, ये सब डलहौजी के टाइम में ही बिछाई गई थी। जब हम लोग और बताएंगे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ले जाएंगे तो आपको यह भी बताएंगे कि जो तार सेवा शुरू हो गई, टेलीफोन सेवा शुरू हो गई, यही वजह रही थी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हमारे हाथों से निकल गई थी। यह भी एक वजह थी जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हम लोग करेंगे। लेकिन यहां पे देख लेते हैं, भारत में रेल निर्माण की दिशा में प्रथम प्रयास जो है ब्रिटिश गवर्नर लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किया गया था। रेल डलहौजी, याद रखिएगा ना। प्रथम रेलवे लाइन अठारह सौ तिरपन में बंबई से थाने के बीच में डलहौजी के समय बिछाई गई थी। तो पहली चली भी तो बंबई से थाने, याद है, जब चली गई बंबई से थाने तो रेलवे लाइन भी बिछाई जाएगी बंबई से थाने में। इस चीज को आपको याद रखना होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, मुझे विश्वास है कि कांग्रेस अपने विनाश की तरफ जा रही है और मेरी यह बड़ी इच्छा है कि भारत में रहते होगी कि इसके शांति प्रिय निर्धन की सहायक बनूं। और यह किसने लिखा है? तो इसका सही आंसर होगा लॉर्ड कर्जन। अंग्रेजी शासक समझते थे कि नरमपंथी के नेतृत्व में कांग्रेस काफी कमजोर हो रहा है। जो कांग्रेस था दो पार्टों में बट गया, एक नरमपंथी और एक गरमपंथी, ये तो आप जान ही रहे हैं, इसकी भी आगे चर्चा करेंगे, देखिए पहले यहां पे हो जाए। जनता इसकी पैठ नहीं थी, अतः इसे खत्म किया जा सकता था। इस नीति की सबसे बड़ी प्रवक्ता थी कि लॉर्ड कर्जन ने 1900 में कर्जन ने कहा था कि मुझे विश्वास है कि कांग्रेस अपने विनाश की तरफ जा रही है और यह मेरी सबसे बड़ी इच्छा भारत में रहते होगी कि मैं भारत में रहूंगा और मेरी इच्छा होगी कि इसे शांति प्रिय इसका जो निर्धन होगा वो मैं देख सकूं या उसकी सहायक बन सकूं। वर्ष 1903 में इन्होंने मद्रास गवर्नर को लिखा, जब से मैं भारत आया हूं मेरी नीति यही रही है कि किसी भी तरह कांग्रेस को नपुंसक बना दूं। कर्जन ने कांग्रेस अध्यक्ष के नेतृत्व में प्रतिमंडल से मिलने से इनकार भी कर दिया था। तो ध्यान रखिएगा कर्जन के टाइम में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अभी जो है गवर्नर जनरल का सिलसिला शुरू हो रहा, बस आप सुनिए, आपको कहीं रटना नहीं पड़ेगा, कहीं पढ़ना नहीं पड़ेगा, सारा चीज मैं बता दूंगा, बस आप ध्यान से इसकी हर एक एक बात को अंदर ले जाना। निम्नलिखित में से किस वायसराय के कार्यकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधि जो है प्रदान करना प्रारंभ किया गया? तो इसका आंसर जो है ऑप्शन देख लीजिए, इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि लिटन के टाइम में। सॉरी, चलिए ऑप्शन नंबर बी लिटन के टाइम में हुआ था, यानी कि लॉर्ड लिटन के कार्यकाल में भारतीयों को राय बहादुर और खान बहादुर की उपाधि प्रदान प्रारंभ हो गया, यानी कि राय और खान ये दोनों जो है वो कौन करेगा? लिटन करेगा। इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है। और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट 1778 में लॉर्ड लिटन के काल में पारित होता है। ध्यान रखिएगा, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट अठारह सौ अठहत्तर, ये क्या था? ये ये था कि अगर आप प्रेस में किसी भी अंग्रेज के खिलाफ या कोई भी आपत्तिजनक चीज को आप अगर लिखते हैं तो इसमें इस एक्ट के थ्रू यह होगा कि आपकी सारी की सारी जायदाद जो है हड़प कर ली जाएगी, मतलब जब्त कर ली जाएगी। और आगे चल के यही लिटन के बाद जब रिपन का कार्यकाल आएगा, ध्यान रखिएगा लॉर्ड रिपन का, तो क्या होगा, ये सारी चीजें हट जाएगी, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को हटा दिया जाएगा। तो ध्यान रखना दोनों है, लिटन क्या करता है, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लाता है, और रिपन क्या करता है, इसको हटाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अस्थायी बंदोबस्त किसके साथ किया गया? तो इसका सही आंसर होगा जमींदारों के साथ किया गया है। सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में कॉर्नवालिस के भू राजस्व की अस्थायी बंदोबस्त जो है, कॉर्नवालिस ने अस्थायी बंदोबस्त प्रणाली का प्रारंभ किया था सत्रह सौ तिरानवे में। डेट याद रखना है, एक चीज तो ये याद रखना किसने किया था, कॉर्नवालिस ने किया था, इसको भी याद रखना हमेशा। इस्तेमारी हो जाए, जागीरदारी हो जाए, मालगुजारी हो जाए या विश्वेदवादी हो जाए, भिन्न भिन्न नामों से जाना जाता, सबका मतलब वही है, एक ही मतलब है, अस्थायी बंदोबस्त ही है, चाहे इस्तेमारी कहिए, जागीरदारी कहिए, मालगुजारी कहिए। यह यह व्यवस्था जो है बंगाल, बिहार और उड़ीसा तथा उत्तर प्रदेश के वाराणसी एवं उत्तरी कर्नाटक में लागू की गई थी। अब यहां पे एक चीज मैं दोस्तों बता देना चाहता हूं कि जब आप पढ़ते हैं ना कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा, इसीलिए क्योंकि उस टाइम में पूरा का पूरा बंगाल जो था वो क्या था, एक था। बंगाल में उड़ीसा भी था, बंगाल में ही बिहार भी था। ये तो 1905 के बाद मतलब टूटता है तो धीरे धीरे अलग होता है, 1912 में फिर टूटता, फिर 1936 में टूटता, तो फिर आपका उड़ीसा भी अलग हो जाता। लेकिन इस टाइम में क्या है, पूरा का पूरा बंगाल है। तो बंगाल इसलिए इस टाइम में पढ़ाने वक्त हम बोलते हैं ताकि आपको पता हो जाए कि उस टाइम में बंगाल में भी, अपना बिहार में भी और उड़ीसा में भी, और साथ साथ में उत्तर प्रदेश के वाराणसी और उत्तरी कर्नाटक में इसे लागू किया गया था। क्या अस्थायी बंदोबस्त कब? सत्रह सौ तिरानवे में। किसने? कॉर्नवालिस ने। याद हो गया। अंतर्गत समूचे ब्रिटिश भारत के क्षेत्रफल का लगभग 19% हिस्सा शामिल था, पूरे क्षेत्रफल का 19% हिस्सा। और इस व्यवस्था के अंतर्गत क्या था कि जमींदारें नए वर्ग के भूस्वामी घोषित कर दिया गया, जिसे भूमि का लगान दस बटे ग्यारह भाग में कंपनी को देना था तथा एक बटे ग्यारह भाग अपनी सेवाओं के लिए अपने पास रखना था। अस्थायी बंदोबस्त के अंतर्गत जो है जमींदारी छोटी पूंजी यानी भद्र नवाब थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने के कारण क्या था? परमानेंट सेटलमेंट क्या वजह रहा जो लागू किया गया? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरागत अधिकार को स्वेच्छा से हस्तांतरित करने का अधिकार था, इसीलिए परमानेंट सेटलमेंट को लागू किया गया था।
ये कौन किए थे? तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय में भू राजस्व व्यवस्था आरंभ हुआ और 10 वर्षीय व्यवस्था के रूप में 1790 में लागू की गई और 22 मार्च सत्रह सौ तिरानवे में परमानेंट सेटलमेंट, ध्यान रखिएगा, यानी कि अस्थायी बंदोबस्त, इसी को हिंदी में परमानेंट सेटलमेंट के रूप में स्थापित हुई थी। और यह व्यवस्था बिहार में लागू करने बिहार में लागू करने और जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरागत अधिकार के स्वेच्छा से हस्तांतरित करना और मूल कारण कंपनी के लिए भू राजस्व की एक निश्चित राशि का तय करना था। इसका अगर मूल कारण था कि कर था एक तरीके से, अगर कहा जाए ना तो ये कर है, किसी भी तरीके से कोई नियम लगा के कोई कानून लगा के उसका कर लिया जाए। आज ही के डेट में अगर आज जोड़ने की कोशिश करूं तो आज क्या है, आपको यह कर लगा दिया जाए कि स्वच्छता के लिए आपको देना पड़ेगा कर, सांस लेने के लिए जो है आपको हर महीने सौ रुपए देने पड़ेंगे, ये भी कर लिया गया क्योंकि आप सांस ले रहे हैं हिंदुस्तान में, तो कर है अपने तरीके से जो चाहे वो लगा दे, इसका नाम जो भी दे, इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ये जो सांस लेने का सौ रुपया आपसे लिया जा रहा है ये गरीबों पे दान किया जाएगा या फिर मंदिर बनाया जाएगा या फिर मस्जिद बनाया जाएगा या फिर जो भी नेता है अपने घर में रख लेंगे, जो भी हो एक तरीके का, इसी तरीके का वहां भी परमानेंट सेटलमेंट था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, रिक्त स्थानों की पूर्ति आपको करना, फिल इन द ब्लैंक्स में बंगाल और बिहार में भूमि पर किराएदारों के अधिकार को बंगाल किराएदार अधिनियम के द्वारा किया गया था। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा अठारह सौ पचासी, ऑप्शन नंबर ए। सत्रह सौ तिरानवे में लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा, ध्यान रखिएगा लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा अस्थायी बंदोबस्त को लागू किया गया, जिसने जमींदारी को कई अधिकार प्रदान किए गए। उन्नीसवीं शताब्दी के आते आते भूमि की मांग बढ़ने लगी और भूमि के मालिकों को किराए, किराए में बढ़ोतरी की। इस समय किसानों के विद्रोह का था, ये जो समय था किसानों के विद्रोह का था, और इसी बीच बंगाल सरकार ने बंगाल और बिहार में बंगाल किराएदार अधिनियम अठारह सौ पचासी को लागू किया, जिसमें भूमि मालिकों यानी जमींदारों और किराएदारों के अधिकार की परिभाषित किया था। अब यहां पे एक चीज बता दूं कि कॉर्नवालिस, कॉर्नवालिस जो है इसी टाइम में इसको लागू किया था, क्लियर है ना। तो पहला गवर्नर जनरल अगर पूछेगा कि गवर्नर जनरल पहला कौन था तो आप क्या बताइएगा, वारेन हेस्टिंग। पहला गवर्नर कौन था तब आप क्या बताइएगा, तो कॉर्नवालिस बताइएगा। अंतिम गवर्नर कौन था तो वारेन हेस्टिंग बताइएगा, और शुरू गवर्नर भी, शुरू गवर्नर जनरल तो वारेन हेस्टिंग बताइएगा। थोड़ा सा ध्यान रखना होगा आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह लखनऊ में किसके नेतृत्व में आगे बढ़ा था? क्योंकि कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछता है, बिहार में किसके नेतृत्व में बढ़ा था, लखनऊ में किसके नेतृत्व में बढ़ा था, उसी तरह से आगे अगर चल जाइए तो मुरादाबाद में किसके नेतृत्व में चला था, आगे चल के इलाहाबाद में किसके नेतृत्व में चला था। तो ये इस टाइप से क्वेश्चन लखनऊ में तो किसके नेतृत्व में चला था तो बताना होगा। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ये बेगम ऑफ अवध, यानी लखनऊ में विद्रोह जो है 4 जून सत्रह अठारह सौ सत्तावन को हुआ था और इसमें बेगम हजरत महल थे जो कि नेतृत्व की थी। नेक्स्ट है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेतृत्व बिहार में किसने किया था, तो वीर कुंवर सिंह ने किया था।
ये तो जानते ही हैं, अठारह में जगदीशपुर के विद्रोह की अगुवाई करने वाले कुंवर सिंह बिहार के आरा जिले से संबंधित थे। आरा अभी जिला है जो भोजपुर भी उसको हम कहते हैं, ध्यान रखिएगा। जब इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध विद्रोह का झंडा बुलंद किया तो उस समय ये 80 वर्ष के थे, 80 वर्ष के थे और प्रकृति ने इन्हें आदम शौर वीरता सेनानायक का आदर्श गुण इनमें डाल दिया था और इसी कारण से इन्हें सही रूप में विद्रोह के दौरान बिहार का सिंह माना जाता है। तो ध्यान रखिएगा, अगर बिहार का सिंह पूछेगा तो बाबू कुंवर सिंह आपको बताना होगा। इन्होंने शाहबाद जिले में अंग्रेजों की सत्ता को जो है तख्ता पलट कर दिया था और अपनी सरकार स्थापित कर दिया था। सॉरी, चलिए, स्थापित कर दिया था। यह कानपुर पर संयुक्त आक्रमण करके नाना साहेब की मदद किए थे और कालपी की ओर आगे बढ़े और इसे विद्रोह का मसाल रोहतास, मिर्जापुर, रीवा, बांदा, लखनऊ तक ले गए थे, जहां इनका अत्यंत सम्मानपूर्वक स्वागत किया गया था। हर जगह पे हर नेता इनका सम्मान कर रहे थे, क्योंकि 80 वर्ष का बूढ़ा पूरे बिहार को संभाले हुए हैं और पूरे अंग्रेज के दांत को खट्टे किए हुए हैं, तो जाहिर सी बात है स्वागत तो होगा ही होगा। अपनी अंतिम सफलता के रूप में उन्होंने अपने गृहनगर जगदीशपुर के निकट में अंग्रेजों से बुरी तरह पराजित हो गए थे और इसी युद्ध के दौरान वीर कुंवर सिंह बुरी तरह घायल हो गए और 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को इनकी टेलर के द्वारा उस समय टेलर से लड़ने वक्त बुरी तरीके से पराजित हो गए थे। उसी टाइम में इनकी मृत्यु हो जाती है और मृत्यु के बाद भाई अमर सिंह जो है एक साल तक गोरिल्ला वार करते हुए इस संघर्ष को जारी रखते हैं। लास्ट में यह भी हार जाते हैं। तो कहने का मतलब एक चीज ध्यान रखिएगा कि जीते जी वीर कुंवर सिंह को किसी ने नहीं पकड़ा और ना तो वीर कुंवर सिंह किसी की गोली से मरे, बल्कि वीर कुंवर सिंह लड़ते लड़ते घायल होकर अपनी जिंदगी को त्याग दिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन, जगदीशपुर के किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में क्रांतिकारियों का नेतृत्व किया था? तो सीधी सी बात है वीर कुंवर सिंह, और दूसरा है कौन? अठारह सौ सत्तावन में भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? अठारह सौ सत्तावन के बताइए, मैंने बताया हूं, केनिंग थे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड केनिंग थे। लॉर्ड केनिंग भारत के कंपनियों के द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल हुए। लॉर्ड केनिंग अंतिम गवर्नर जनरल हुए। और जैसे ही अठारह सौ सत्तावन की क्रांति तो मतलब ऐसा संभावना हो गया था कि हम लोग जीत गए थे, ऐसा नहीं था हम लोग नहीं जीते थे, जीतने के कगार पे थे, अंग्रेजों के दांत खट्टे हो रहे थे, अंग्रेज को लग रहा था शायद यहां के बाद हमारी अंतिम भारत की यात्रा होगी, उसके बाद हमें लौट के जाना पड़ेगा। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे अपने ने ही हमें हरा दिया। और साथ साथ में उस टाइम में डलहौजी की जो तार नीति थी, टेलीफोन का एक्सचेंज आ गया, वो कहीं ना कहीं जीते जी मार डाला, क्योंकि सूचना हर जगह आसानी से पहुंच जाता था कहां पे क्या हो रहा, जिसकी वजह से यह भी एक वजह हुई थी जो हम हार चुके थे इस युद्ध को। और यही के बाद में लॉर्ड कर्जन जो, जो था, सॉरी केनिंग जो था, इस टाइम में गवर्नर जनरल था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में। और यही के बाद यहां से गवर्नर जनरल का पद समाप्त होता है। यहां अब तक जो है ब्रिटिश कंपनियों के हाथ में होता है हिंदुस्तान, अब जो है सीधे के सीधे ब्रिटिश सत्ता के हाथ में हस्तांतरित हो जाता है और केनिंग को यहां के बाद में सीधे वायसराय की पद दे दी जाती है और यहीं से गवर्नर जनरल की पद समाप्त होती है, वायसराय की पद शुरू हो जाती है। तो अगर आपसे पूछेगा कि अंतिम गवर्नर जनरल कौन था तो आपको बताना होगा केनिंग, और प्रथम वायसराय कौन था तब भी बताना होगा केनिंग। वैसे ही जैसे आपको हेस्टिंग में भी जस्ट बताए थे कि अंतिम, अंतिम गवर्नर कौन था तो हेस्टिंग, और पहला गवर्नर जनरल कौन था तो हेस्टिंग। क्लियर है? गवर्नर जनरल पहला कौन था? अगर पहला गवर्नर पूछेगा तो कॉर्नवालिस बताना होगा। बस इस चीज को थोड़ा सा बार बार सुनिए ना, खुद ही याद हो जाएगा। रटने का तो कुछ है ही नहीं है, हिस्ट्री तो इंटरेस्टिंग है, बस एक बार जिज्ञासा अंदर पैदा हो जाए, बस सीखना है, बस समझना है, बस मजे लेना है, फिर तो हिस्ट्री अपना है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तीसवां नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज को नियंत्रण में लेने की घोषणा कब की थी? तो इसका सही आंसर होगा 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को, यानी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दमन के पश्चात 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया ने भारतीय प्रशासन को ब्रिटिश ताज के नियंत्रण लेने की घोषणा कर दी थी। उसके बाद भारत में कंपनी शासन का समाप्त कर दिया। अभी जस्ट मैंने आपको बता भी चुका हूं। चलिए यहां के बाद सीधे सत्ता ब्रिटिश के हाथ में, महारानी के हाथ में चली जाती है। नेक्स्ट आते हैं 31 नंबर क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों के इन प्रांतों में चयन किया। तो इसका सही आंसर होगा गोरखा, सिख, पंजाबी और उत्तरी प्रांत से। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार ने सिपाहियों का चयन जो है, विद्रोह के बाद ब्रिटिश सरकार जो सिपाहियों का चयन जो किया वो क्या किया, गोरखा, सिख, पंजाब और उत्तर प्रांत से किया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को भड़काने में उत्तर प्रदेश, बिहार के सैनिकों की महत्वपूर्ण भूमिका थी, इसलिए ब्रिटिश सरकार ने इन्हें संदेश की दृष्टि से देखती थी। और विद्रोह के समय में बंगाल के सेना के 60% सैनिक अवध तथा उत्तरी पश्चिमी यूपी प्रांत के थे और विद्रोह के लिए भारतीय सेना जो है उत्तरदायी थे। इसी कारण से 1 नवंबर अठारह सौ अंठावन को महारानी विक्टोरिया की घोषणा पत्र के अंतर्गत सेना का पुनर्गठन किया गया, जो विभाजन और प्रतिलोभन की नीति पर आधारित था। ये जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में जो कमी हुई, जिसकी वजह से अठारह सौ सत्तावन क्रांति का पूरा इतना बड़ा महाभारत शुरू हुआ, एक क्रांति हुआ, तो उन सबको देखते हुए विक्टोरिया ने इसके अंदर जो भी कमी थी उन सारी कमी को पूरा कर दिया, क्योंकि पता था कि भविष्य में कभी फिर से अगर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई तो फिर जीत हमारी हाथों से निकल जाएगी। तो इसकी जितनी भी कमी थी उन सारी कमी को पूरा कर दिया, क्योंकि यहां पे के बाद सत्ता जो है कंपनी से विस्तांतरित होकर सीधे कहां चली गई, सरकार के पास चली गई, ब्रिटिश सरकार के पास चली गई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। पागल पंथ स्थापना स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा करम शाह ने। पागल पंथ एक अर्ध धार्मिक संप्रदाय था जिसे उत्तरी बंगाल, ध्यान रखिएगा, उत्तरी बंगाल करम शाह ने चलाया था। उत्तरी बंगाल के करम शाह ने चलाया था। करम शाह के पुत्र उत्तराधिकारी टीपू धार्मिक और राजनीतिक उद्देश्य से प्रेरित थे। इसने जमींदारों के द्वारा मुजारों पर किए गए अत्याचारों के विरुद्ध यह आंदोलन शुरू किया था। 1825 में टीपू ने शेरपुर पर अधिकार कर लिया था तथा राजा बन बैठा था। इतनी शक्तिशाली हो गया था कि स्वतंत्रता सत्ता को प्रयोग करने लगा और प्रशासन चलाने के लिए उसने एक न्यायाधीश, एक मजिस्ट्रेट और एक कलेक्टर का नियुक्ति कर देता। तो ध्यान रखिएगा, पागल पंथ की स्थापना किसने की? तो करम शाह ने किया था। कहां के थे? तो बंगाल के। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, फराजी कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा हाजी शरीअतुल्लाह के अनुयायी थे। हाजी शरीअतुल्लाह के अनुयायी थे फराजी, सॉरी फराजी लोग बंगाल के फरीदपुर के हाजी शरीयतुल्लाह द्वारा चलाए गए संप्रदाय के अनुयायी थे और ये लोग अपने धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक अमूल परिवर्तनों के प्रतिपादन करते, करते थे। शरीयतुल्लाह के पुत्र दामू मियां ने बंगाल के अंग्रेजों को निकालने की योजना बनाई। जो शरीयतुल्लाह के पुत्र थे दामू मियां, वो बंगाल से अंग्रेजों को बाहर निकालने की योजना बनाई और ये विद्रोह जो हुआ था वो हुआ था 1838 से 1860 के दौरान चलता रहा और अंत में संप्रदाय के अनुयायी वहाबी दल के रूप में सम्मिलित हो गए थे। नेक्स्ट है समोसी विद्रोह के रूप में किस भौगोलिक इलाका में हुआ था? समोसी विद्रोह बहुत इंपॉर्टेंट है, सॉरी समोसी नहीं, रामोशी। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा पश्चिमी घाट। रामोशी विद्रोह जो है पश्चिमी घाट में होता। पश्चिमी घाट में रहने वाले जो रामोसी थे, ये एक जाति था, रामोसी जाति के लोग थे जो 1822 ईस्वी में अपने नेता सरदार चितुर सिंह के नेतृत्व में जो है रामोसी विद्रोह किया था। ध्यान रखिएगा किसके नेतृत्व में, तो चितुर सिंह के नेतृत्व में रामोसी विद्रोह किया गया था। रामोसी ने सितारा के आसपास, ध्यान रखिएगा ये जो है सतारा के आसपास के क्षेत्रों को लूटा और किलों पर आक्रमण भी कर दिया। 1825-26 में भयंकर अकाल और अन्नाभाव के कारण इन्होंने उमा जी के नेतृत्व में पुनः विद्रोह जो है वो शुरू कर दिए। नेक्स्ट है बघेरा विद्रोह कहां हुआ था? तो इसका सही आंसर जो होगा वो बड़ौदा। बो से बघेरा, बो से बड़ौदा, यानी बघेरा कहां हुआ था? तो बड़ौदा में हुआ था। बघेरा विद्रोह 1818 में अंग्रेज सरकार के विरुद्ध किया गया था। यहां तो जो भी विद्रोह होगा सारा का सारा अंग्रेजों के खिलाफ ही होने वाला है, ये तो क्लियर हो रहा है। तो ये जो बघेरा था वो कहां हुआ था? बड़ौदा में हुआ था। ये विद्रोह 1818 में अंग्रेज सरकार के विरुद्ध किया गया था। बघेरा विद्रोह बड़ौदा में हुआ था। बड़ौदा के गायकवाड़ ने अंग्रेजों के सेना की सहायता से बेघरों से अधिक कर एकत्र करने का प्रयत्न किया, जिसके परिणाम स्वरूप बघेरा सरदार के में विरोध कर दिया और 1818 और 19 में के मध्य जो है अंग्रेजी प्रदेश पर भी आक्रमण किया गया और यह विद्रोह 1820 के आसपास जो है समाप्त हो जाता है। बिरसा मुंडा का कार्यक्षेत्र कौन सा था? तो इसका सही आंसर ये तो जानते ही होंगे, रांची।
बिरसा मुंडा का कार्य क्षेत्र जो है रांची से लेकर भागलपुर तक था, यानी रांची इस टाइम में 2000 तक जो था रांची बिहार में था, 2000 के बाद जो है ये सीधे कहां चला जाता है, झारखंड चला जाता है, यानी कि रांची से लेकर भागलपुर तक था। बिरसा मुंडा का मुख्य उद्देश्य था कि जनजाति समाज को सुधारना था, किसी भी हालत में जो है जनजाति सुधार, जनजाति के साथ में जो भी अत्याचार हो रहा है उसको जो है सीधा किया जाए और ब्रिटिश सत्ता से दूर रखना था कि हमें ब्रिटिश सत्ता से कोई मतलब नहीं है, ना तो ब्रिटिश सत्ता हमसे कोई मतलब टच करे और ना हम उससे करें, हम दूर रहें। लेकिन बिरसा अनेक देवताओं जैसे कि बोंगा की पूजा को छोड़कर अपने अनुयायियों से एक ईश्वर यानी सिंह बोंगा की पूजा करने का आह्वान करते हैं। मुंडा विद्रोह का दबाने के लिए ब्रिटिश सरकार ने सैनिक शक्तियों का प्रयोग करना पड़ गया था मुंडा विद्रोह को दबाने के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। 1921 का मोपला विद्रोह कहां हुआ था? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा केरल। 1921 का जो मोपला विद्रोह हुआ था वो केरल में हुआ था। मोपला विद्रोह केरल के मालाबार क्षेत्र में 1921 में हुआ था। यहां पे काश्तकार अधिकतर बटाईदार मुसलमान और जमींदार अधिकतर हिंदू थे और आंदोलन जमींदारों के शोषण के खिलाफ हुआ था। तो याद रखिएगा, बस इतना याद आपको रखना कि मोपला विद्रोह कहां हुआ था, तो मोपला केरल में हुआ था 1921 में। नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना कब हुई थी? तो इसका 15 अगस्त 1906 को हुई थी। राष्ट्रीय शिक्षा के क्षेत्र में सर्वप्रथम जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, 8 नवंबर 1905 को रंगपुर नेशनल स्कूल की स्थापना किया गया था। 1905 में रंगपुर नेशनल स्कूल की स्थापना क्यों? क्योंकि इस टाइम में कर्जन ने क्या किया, बंगाल को डिवाइड कर रहा है। 1905 में ही बंगाल क्या होगा, बटेगा। कोलकाता में एक सम्मेलन का आयोजन किया जाएगा। इस सम्मेलन में राष्ट्रीय साहित्यिक वैज्ञानिक शिक्षा को देने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा परिषद स्थापना करने का शुरू किया था। 1906 में सदगुरुदास बनर्जी ने राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना करता है। यहां पे क्या होता है, धीरे धीरे इसको बांटना शुरू करता है। उसके बाद वहां के जितने भी लोग होते हैं, चाहे महिलाएं होती हैं, चाहे पुरुष होते हैं, चाहे छात्र होते हैं, सारे लोग अंग्रेजों का विरोध करना शुरू करते हैं। महिलाएं जो है वो अंग्रेजों के बने हुए कपड़े जो है वो त्याग करना शुरू कर देती है, उनके चूड़ियां जो है त्याग करना शुरू कर देती है। वहां पे साधु संत जो है अंग्रेजों यानी ब्रिटिश से बने हुए जो प्रसाद होते हैं उसको त्याग करना शुरू कर देते हैं। वहां के युवा जो है स्कूल कॉलेज सब कुछ छोड़ना शुरू कर देते हैं। और यहां के बाद में ही शुरू होता है राष्ट्रीय शिक्षा क्षेत्र का अलग से जो है एक परिषद की स्थापना किया जाता है। नेक्स्ट आते हैं, शिक्षा के सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सेंडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया था? तो इसका सही आंसर होगा 1917 में। सेंडलर आयोग शिक्षा जो है 1917 में शुरू किया गया था। सेंडलर आयोग शिक्षा से संबंधित था। 1917 में सरकार ने, ध्यान रखिएगा, 1917 में सरकार ने कोलकाता विश्वविद्यालय की संभावनाओं के अध्ययन और रिपोर्ट के लिए एक आयोग का नियुक्त किया गया था। डॉक्टर ई सेंडलर जो कि लीड्स विश्वविद्यालय के उपकुलपति थे, इसके अध्यक्ष में नियुक्त किए गए थे। इस आयोग का यह विचार था कि यदि विश्वविद्यालय शिक्षा में सुधार करना है तो माध्यमिक शिक्षा का सुधार आवश्यक है। पहले विश्वविद्यालय का जो सुधार करना चाह रहे हैं उससे पहले माध्यमिक शिक्षा का सुधार कीजिए, क्योंकि पहले माध्यमिक शिक्षा से पढ़ने के बाद ही बच्चे विश्वविद्यालय में आते हैं। माध्यमिक शिक्षा ही अगर खराब है तो विश्वविद्यालय में कहां से सही हो सकता है।
इसने 1904 में विश्वविद्यालय अधिनियम की कड़ी निंदा की और यहीं पे बताया कि इससे कॉलेज और विश्वविद्यालय शिक्षा का ठीक-ठाक समन्वय नहीं हो सकता है। नेक्स्ट है, क्रांतिकारी गतिविधियों में से कौन सी पत्रिका जुड़ी हुई नहीं थी? इसका सही आंसर देखते हैं। इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि young India. Young India, young India पत्रिका क्रांतिकारी गतिविधियों के साथ जुड़ी हुई बिल्कुल भी नहीं थी। यंग इंडिया, यंग इंडिया पत्रिका का संपादक महात्मा गांधी ने किया था। महात्मा गांधी अहिंसक आंदोलन के समर्थक थे। 1913 में सोहन सिंह भाकन ने Hindustan association of the Pacific Coast नामक संस्था की स्थापना की और इस संस्था को ने गदर नामक अखबार निकाला निकाला जिससे कि इस संस्था का नाम भी गदर पार्टी पड़ गई थी। युगांतर में संध्या पत्रिका क्रांतिकारी गतिविधियों से संबंधित थी। अब यहां पे देखिए कि जो सोहनलाल भाकन थे, Hindustan associative of the Pacific Coast नामक संस्था से शुरू किया और यहीं पे जो है एक गदर नामक अखबार निकाला गया। स्थापना की और इस संस्था ने गदर नामक अखबार निकाला, जिसे इस संस्था का नाम आगे चलकर गदर पार्टी रख दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय भारतीय पुनर्जागरण का पिता है कहा जाता है, तो ध्यान रखना एकदम है। भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर, अतीत भविष्य के मध्य सेतु और भारतीय राष्ट्रवाद के जनक, आधुनिक भारत के पिता और प्रथम आधुनिक पुरुष या आप कहें तो युगदूत किसे कहा जाता है? तो राजा राम मोहन राय को। तो एक बार ध्यान से सुन लीजिए और कभी मत भूलिएगा, राजा राम मोहन राय को भारतीय पुनर्जागरण का पिता एक, भारतीय राष्ट्रवाद का पैगंबर दो, अतीत और भविष्य के मध्य का सेतु है यानी बांध है, अतीत और भविष्य यानी जो गुजरा और जो आने वाला इसके बीच का ये बांध है राजा राम मोहन राय। भारतीय राष्ट्रवाद का जनक माना जाता है राजा राम मोहन को, राय को। आधुनिक भारत का पिता अगर कहा जाए, पूछेगा तो क्या बताइएगा? राजा राम मोहन राय। कभी भी गलती से भूल मत जाइएगा। और प्रथम आधुनिक पुरुष या कहें तो युगदूत, दोनों भारत प्रथम आधुनिक पुरुष किसे माना जाता है? तो राजा राम मोहन राय को। ध्यान रखिएगा, आधुनिक पुरुष राजा राम मोहन राय को, और युगदूत किसे कहा जाता है? यह भी राजा राम मोहन राय को। नेक्स्ट आते हैं, प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? इस तरीके से पढ़िए ना, मजा आ जाए कि अगर यहां से क्वेश्चन पूछा आयु तो दुनिया में किसी का गलत हो जाए, आपका गलत ना होना चाहिए, तो पढ़ा हुआ सार्थक है, वरना समय बर्बाद करने का कोई मतलब नहीं बनता है। समय भगवान दोनों को देते हैं, समय को बर्बाद करने वाले के लिए भी समय उतना ही मिलता है और समय का उपयोग करने वाले के लिए भी समय उतना ही मिलता है। बस यह आपके ऊपर है कि समय को बर्बाद करना है या समय का उपयोग करना है, और इस दुनिया में किसी के ऊपर नहीं है। तो यूज, अगर समय को लेना ही है तो यूज कीजिए ना, बर्बाद करने का क्या मतलब है। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा आत्माराम पांडुरंगा। एकदम ध्यान रखिएगा, प्रार्थना समाज देखिए, अगर आप भूल गए, सर आप तो बता दे तो भूल जाते हैं। देखिए प्रार्थना, प्रार्थना कैसे करते हैं? हाथ जोड़ के करते हैं। और प्रार्थना कहां से की जाती है? आत्मा से की जाती है। याद रखिएगा, प्रार्थना हमेशा आत्मा से की जाती है, यानी कि आत्मा रंग पांडुरंगा। आप कभी नहीं भूलिएगा, क्योंकि आत्मा रंग रहेगा और वहां पांडुरंगा रहेगा ही। आप सही कर लीजिएगा, हो गया। बताइए, कभी भूलिए, कभी भूल कर दिखाइए तो मुझे। तो प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में बंबई के आचार्य केशव चंद्र सेन के प्रेरणा से आत, जो है आत्माराम पांडुरंग द्वारा की गई थी, केशव चंद्र की प्रेरणा से। महादेव गोविंद रानाडे इस संस्था को अठारह सौ उनहत्तर से जुड़े थे और इस संस्था का प्रमुख उद्देश्य था जो कि जाति प्रथा का विरोध करना। अब प्रार्थना समाज का उद्देश्य क्या था, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो जाति प्रथा को समाप्त करना, जो कि अलग-अलग जाति अलग अलग बटे हुए हैं, तो इसकी प्रथा जो है इसको समाप्त कर देना है। साथ साथ में स्त्री पुरुष के विवाह के आयु में वृद्धि करना, कि छोटे छोटे बच्चे जो है जो है बाल विवाह हो रहा है उसके जो है वृद्धि को करना है। विधवा विवाह, स्त्री शिक्षा को प्रोत्साहन देना। रानाडे ने सामाजिक सुधार आंदोलन में 19वीं शताब्दी में इसे सफलतापूर्वक जारी किया। कहने का मतलब कि सबसे पहले जाति को हटाना, स्त्री पुरुष के जो विवाह की उम्र है उसको बढ़ाना, जो कि बाल विवाह उसको समाप्त करना, विधवा पुनर्विवाह जो है उसको पुनर्विवाह में कन्वर्ट करना, यानी कि जो अगर कोई विधवा हो गई है तो इसका मतलब नहीं कि जिंदगी भर विधवा रहेगी, अगर चाहे तो किसी भी मर्द से शादी कर सके। और साथ साथ में स्त्रियों को शिक्षा देना जरूरी है, क्योंकि अगर स्त्रियां शिक्षा नहीं प्राप्त कर पाएगी तो अपने बच्चे को क्या करेगी, यानी आगे आने वाला जो भविष्य है वो कैसा होगा। इसलिए स्त्रियों को शिक्षा देना अनिवार्य कर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तैंतालीसवां नंबर क्वेश्चन, तैंतालीसवां नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? थियोसोफिकल, ध्यान रखिएगा, थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना किसने किया था? तो मैडम एचपी ब्लावेट्स्की, ध्यान रखिएगा, मैडम एचपी ब्लावेट्स्की। अब इसको थोड़ा डिटेल से समझ लेते हैं क्या है। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना एक रूसी मैडम जो थी एचपी ब्लावेट्स्की, अमेरिकी सैनिक अधिकारी जो कि कर्नल अल्कॉट विलियम वॉन और अन्य के द्वारा 1875 में न्यूयॉर्क में की गई थी। यह सोसाइटी का संस्थापक अठारह सौ ईस्वी में मद्रास के पास अडियार नामक, मद्रास में एक अडियार नामक जगह है, यहां पे सोसाइटी का मुख्यालय इसका स्थापित किया गया। किसका? तो थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय जो है वो भारत के अडियार नामक स्थान पे किया गया था, जो बाद में अंतर्राष्ट्रीय कार्यालय बन गया था। और इसका मुख्य उद्देश्य था प्राचीन हिंदू धर्म के लोगों के में आत्मविश्वास जगाना है और बढ़ाना है, धर्म और समाज की सेवा का मुख्य आधार बनाना था। जबकि राजा राम मोहन राय के द्वारा 1828 में ब्रह्म समाज एवं स्वामी विवेकानंद के द्वारा अठारह सौ सत्तानवे में रामकृष्ण मिशन की स्थापना कर दी गई थी उस टाइम में। यानी कि राजा राम मोहन राय के द्वारा ब्रह्म समाज और स्वामी विवेकानंद के द्वारा रामकृष्ण मिशन, डेट क्या था अठारह सौ सत्तानवे और ब्रह्म समाज का 1828। बस इतना ही ध्यान रखना बस।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। भारत में नारी आंदोलन इनकी प्रेरणा से प्रारंभ हुआ, किनकी इनमें से? तो इसका सही आंसर होगा ज्योतिबा फुले। एकदम याद रखना, ये सब क्वेश्चन अगर गलत करके आते हैं तो कोई माफी नहीं है आपके लिए जी, कोई माफी नहीं है। इसका मतलब है आपने पढ़ाई किया ही नहीं। देखिए कुछ क्वेश्चन ऐसा होता है जो सबको आ रहा है, अगर वो आप गलत करके आ रहे हैं तो जिंदगी में आप कभी प्रीलिम्स पास नहीं कर पाइएगा। मैं बद्दुआ नहीं दे रहा हूं, मेरे लिए सब कुछ छोटे बहन छोटी भाई की तरह है, मैं सबसे प्यार करता हूं, मैं कोई बद्दुआ नहीं देता हूं, लेकिन इतना गारंटी करता हूं जो सत्य है उसको मानना पड़ेगा। जो क्वेश्चन आपको आ रहा है अगर वो गलत करके आ गए तो जिंदगी में प्रीलिम्स नहीं होने वाला। अगर एक क्वेश्चन ऐसा गलत हो गया, क्योंकि जो हार्ड है वो तो किसी को नहीं आ रहा, तो आपको भी नहीं आ रहा, तो उसमें थोड़ी कोई मार्जिन है। चलिए नेक्स्ट आते हैं, प्रश्नगत विकल्पों में भारत में नारी आंदोलन ज्योतिबा फुले की प्रेरणा से प्रारंभ हुआ है। ध्यान रखिएगा, नारी का आंदोलन शुरू यानी ज्योतिबा फुले शुरू। ज्योतिबा फुले मानते थे कि महिलाओं और दलित का उत्थान करके ही सामाजिक बुराइयों को दूर किया जा सकता है। किसकी किसकी? महिलाओं और दलितों के उत्थान करने से ही सामाजिक बुराइयां दूर किया जा सकता है। और 1848 ईस्वी में इन्होंने लड़कियों के लिए एक स्कूल खोला और यह लड़कियों के लिए भारत का प्रथम स्कूल था। तो ध्यान रखिएगा, लड़कियों के लिए जो पहला स्कूल खोला गया तो उस किसने खोला था? ऑप्शन दे देगा, आपको फंसा देगा, ज्योतिबा फुले ने। आधुनिक भारत में महिला आंदोलन की प्रेरणा का स्रोत रामाबाई रानाडे रही। आधुनिक भारत में अगर देखा जाए तो रानाबाई रानाडे रही। महादेवी गोविंद रानाडे की पत्नी श्रीमती रामाबाई ने सेवा सदन नामक, ध्यान रखिएगा, सेवा सदन, सेवा सदन नामक संगठन की स्थापना की। यदि विकल्प ए में रामाबाई नाम होता तो उत्तर वही होता। यही कारण है कि बिहार लोक सेवा आयोग किसी विकल्प को सही उत्तर नहीं माना है और तारांकित कर दिया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। राष्ट्रीय कांग्रेस के पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी। राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व जो है सबसे प्रमुख संस्था थी। इसका सही आंसर होगा D, Indian Association of Kolkata. Calcutta, इस समय, इस समय कोलकाता नाम हो गया, लेकिन उस टाइम जो था कलकत्ता नाम था। 26 जुलाई 1876 को सुरेंद्रनाथ बनर्जी ने आनंद मोहन बोस के सहयोग के साथ में इंडियन एसोसिएशन कहिए या फिर कहिए भारत संघ की स्थापना कोलकाता में कर दी जाती है। भारत संघ कहिए या फिर इंडियन एसोसिएशन स्थापना कहां की जाती है? तो कोलकाता में की जाती है। इसको थोड़ा सा ध्यान रखना है, कोलकाता में हो जाती है। उसके बाद राजनीतिक संस्थाओं में सबसे प्रमुख महत्वपूर्ण यह थी कि जिसे कांग्रेस पूर्व अखिल भारतीय स्तर की संस्था का सम्मान प्राप्त था। इस संस्था ने सिविल सेवा परीक्षा प्रणाली, ध्यान रखिएगा, सिविल सेवा परीक्षा प्रणाली में सुधार की मांग की। इल्बर्ट बिल विवाद जैसे मामलों को लेकर आंदोलन भी चलाया गया और इंडियन एसोसिएशन भारत में जमींदारों के स्थान पर मध्य वर्ग की प्रधानता दी गई थी, मध्य वर्ग की प्रधानता दी गई थी। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सुरेंद्रनाथ बनर्जी किस वर्ष भारतीय सिविल सर्विसेज से हटाया गया? तो इसका सही आंसर होगा अठारह में। अब देखिए यहां पे डेट है, तो ऐसा क्वेश्चन है, एक दो क्वेश्चन है, तो इसको ऐसे भी किसी को याद नहीं होगा, लेकिन इतना जरूर होगा कि सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो है सबसे पहले जो है भारतीय सिविल सेवा कंप्लीट किए थे, बस इतना याद है। अगर ये दे दिया तो कोई दिक्कत नहीं है। सुरेंद्रनाथ बनर्जी जो है भारतीय थे जिन्होंने आईसीएस परीक्षा उत्तीर्ण की थी और प्रथम नियुक्ति जो है इनकी सिलहट बांग्लादेश के असिस्टेंट मजिस्ट्रेट के पद पे हुई थी और यहीं पे मामूली भूल की वजह से अठारह सौ चौहत्तर में इन्हें पद से हटाया गया था। मामूली भूल हो गई थी, मामूली सी, इसलिए पद से हटा दिया। क्यों? क्योंकि ये भारतीय थे तो हटना ही था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, राजनीतिक सुधार को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा सुरेंद्रनाथ। राजनीतिक विरोध को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय सुरेंद्रनाथ बनर्जी थे। इन्होंने अठारह सौ छिहत्तर में कोलकाता में इंडियन एसोसिएशन स्थापना की और जन चेतना का प्रसार किया। बंगाली पत्रिका का संपादन भी किया इन्होंने और दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष भी ये चुने गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, मद्रास महाजन सभा की स्थापना की गई थी कब? तो इसमें जो जितने भी ऑप्शन है सारे के सारे गलत हैं। मद्रास महाजन की स्थापना अठारह सौ चौरासी में राघवचारी जी सुब्रमण्यम आनंद चार्लुक ने किया था। बस इसको ध्यान रखना है। अब देखिए ये सब क्वेश्चन थोड़ा सा डेट वाला, एक दो क्वेश्चन तो रहेगा ही रहेगा, तो उसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधित्व ने भाग लिया था? तो बहत्तर। अब ये क्वेश्चन रहेगा तो क्या पूरी क्लास में किसी को नहीं पता होगा? आप कोई रट्टू तोता वाले होंगे तो उनको छोड़ दीजिए, या कोई अपने भाग से, क्योंकि निगेटिव तो है नहीं तो मार दिए तो वो गलत है, लेकिन उसमें अगर ये क्वेश्चन आपका गलत होता तो कोई गुनाह नहीं है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में एओ ह्यूम के द्वारा किया गया है, ये तो आपको पता ही है, एओ ह्यूम के द्वारा की गई थी, जो अवकाश प्राप्त अंग्रेज अधिकारी था। इसका पहला अधिवेशन 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी में बंबई में गोकुलदास तेजपाल संस्कृत विश्वविद्यालय में आयोजित किया गया था, जिसमें कुल बहत्तर प्रतिनिधित्व ने भाग लिया था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अधिवेशन अध्यक्ष व्योम चंद्र बनर्जी, ध्यान रखिएगा व्योम चंद्र बनर्जी ने की थी, और इसकी प्रथम महासचिव जो थे वो कौन थे? एओ ह्यूम थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? तो इसका सही आंसर होगा सरोजनी नायडू। सरोजनी नायडू अठारह सौ उनासी से उन्नीस सौ उनचास तक प्रख्यात कवयित्री, राष्ट्रवादी नेत्री थी। उन्नीस सौ पच्चीस में कानपुर में हुए भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के चालीसवें वार्षिक अधिवेशन में कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष भी बनी है। साथ साथ में महात्मा गांधी के विश्वास पात्र और निष्ठावान सहयोगी भी रही हैं। सरोजनी नायडू स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने पर उन्हें कई बार जेल भी जाना पड़ा है। उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस में यह उत्तर प्रदेश के राज्यपाल भी बनी है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इक्यावन नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्ताईसवां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ था? तो इसका सही आंसर है पटना में हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सत्ताईसवां अधिवेशन दिसंबर 1912 ईस्वी में बांकीपुर बिहार में हुआ था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता जो थी वो कौन किए थे? मधुलकर। ध्यान रखिएगा, आर एन मधुलकर। इस अधिवेशन में एओ ह्यूम को जो है कांग्रेस का पिता कहा गया है। इसी अधिवेशन में याद रखिएगा, कौन सा अधिवेशन? सत्ताईसवें अधिवेशन में एओ ह्यूम को कांग्रेस का पिता कहा गया। अब आपको पूछ देगा कि कांग्रेस का पिता किसे कहा गया, तो एओ ह्यूम को कौन से अधिवेशन में कहा गया था? तो बहत्तर में, सॉरी सत्ताईसवें अधिवेशन में कहा गया था। कब हुआ था यह अधिवेशन? तो 1912 में। कहां हुआ था? तो बिहार में। बस ये कुछ छोटी छोटी चीजें हैं जो बस ध्यान रखना है। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे पाकर रहूंगा, किसने कहा था? तो Bal Gangadhar Tilak, option number C. आइए डिटेल्स इसकी चर्चा करते हैं। बाल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन, ध्यान रखिएगा लखनऊ अधिवेशन 1916 में बाल गंगाधर तिलक ने कहा था स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर आऊंगा। यह तो याद रहता, लेकिन कौन से अधिवेशन में पूछा था यह याद ही नहीं रहता। तो लखनऊ में, ध्यान रखिएगा लखनऊ में ही बोले थे कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, मैं इसे लेकर रहूंगा। 16 में बोले थे, 16 बार बोले थे, यानी उन्नीस सौ सोलह में इसे लेकर रहूंगा। इस अधिवेशन में उग्रवादियों की पुनः कांग्रेस में वापसी होगी। अब जो उग्रवादी थे, जो अलग हो गए थे, वो सारे के सारे कांग्रेस में वापसी हो जाती है। तिलक एनी बेसेंट प्रयासों से कांग्रेस में मुस्लिम लीग के बीच समझौता होता और यह समझौता लखनऊ समझौता या कांग्रेस लीग समझौता के नाम से प्रसिद्ध हो जाती है। लखनऊ समझौता या कांग्रेस लीग समझौता दोनों इक्वल है, ध्यान रखिएगा। अब गलत करके आइएगा तो उसमें मैं क्या कर सकता हूं, दोनों इक्वल है। यहीं पे क्या हुआ था कि नरमपंथी और गर्मपंथी दोनों जो अलग कांग्रेस हो गए थे, अब धीरे धीरे जो गर्मपंथी थे वो भी जो है एक साथ जुड़ गए थे। कब? तो लखनऊ समझौता या कहीं कांग्रेस लीग समझौता। नेक्स्ट है 1922 में गया के इंडियन नेशनल कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता कौन के थे? इसका सही आंसर की ओर चलते हैं। इसका सही आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर ए चितरंजन दास। मतलब 1922 में जेल से छूटने के बाद चितरंजन दास को गया में कांग्रेस सम्मेलन में निर्वाचित अध्यक्ष के रूप में जो है घोषित कर दिया गया। असहयोग आंदोलन की समाप्ति के बाद, जैसे असहयोग आंदोलन समाप्त होता उसके बाद देशबंधु सभा प्रवेश जो कार्यक्रम के जरिए जो है से, से सभी सभाओं के भीतर असहयोग भारतीय राजनीति का नया आयाम देने का प्रयास किया गया। परंतु सी राजगोपालाचारी, वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, एनजी रंगा आयंगर आदि नेताओं के परिषद में प्रवेश करने की नीति का विरोध किया और इस अधिवेशन में काउंसिल में प्रवेश न लेने का प्रस्ताव भी पारित हुआ। फलस्वरूप चितरंजन दास ने त्यागपत्र दे दिया और इसके उपरांत उन्होंने कांग्रेस के भीतर स्वराज पार्टी की स्थापना कर देते हैं। तो स्वराज पार्टी की स्थापना किसने किया? तो चितरंजन दास, ध्यान रखना है। नेक्स्ट है, कांग्रेस ने नरम दल के नेताओं के आंदोलन की पद्धति थी, तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि रजा रजा वामबद्ध आंदोलन।
ये क्या है? कांग्रेस के नरम दल के नेता, आंदोलन की प्रमुख पद्धति रजा वामबद्ध आंदोलन यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल एगेंस्ट की अर्थात प्रशासन के भारतीयों की भागीदारी की मांग तथा जनता में राजनीतिक जागरूकता उत्पन्न करनी थी। नेक्स्ट है शेरे पंजाब के नाम से इनमें से कौन मशहूर थे? तो इसका सही आंसर होगा लाला लाजपत राय, जो कि शेरे पंजाब के रूप से मशहूर थे। लाला लाजपत शेरे पंजाब के नाम से जाने जाते हैं, ध्यान रखिएगा लाला लाजपत राय। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गरम दल के नेता और पूरे पंजाब के प्रतिनिधित्व, इन्हें पंजाब केसरी भी कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, वो है अभिनव भारत में कौन संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा बीडी सावरकर। अभिनव भारत की स्थापना 1904 में होती है, स्थान नासिक महाराष्ट्र होता है, संस्थापक सावरकर होते हैं। बीडी सावरकर यानी कि विनय दास विनायक दामोदर सावरकर अठारह सौ निन्यानवे ईस्वी में जो है मित्र मेला 1904 में गुप्त सभा अभिनव भारत में परिवर्तित हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुजफ्फरपुर में किंग्स फोर्ड की हत्या का प्रयास कब किया गया था? तो एक एग्जैक्ट आंसर 1908 में, 30 अप्रैल 1908 को बिहार के मुजफ्फरपुर में खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी ने किंग्स फोर्ट पर बम फेंका, परंतु किंग्स फोर्ट बच गया और दुर्भाग्य से राष्ट्रीय आंदोलन के हमदर्दी रखने वाले मिस्टर केनेडी की पत्नी और पुत्री जो है वो मारी जाती है। प्रफुल्ल चाकी ने पुलिस से बचने के लिए आत्महत्या कर ली और खुदीराम बोस गिरफ्तार करके फांसी की सजा उन्हें मिल गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित पंक्तियों में से किसने लिखा सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है? तो इसका सही आंसर होगा बिस्मिल्लाह खान। उपयुक्त गजल की पंक्ति शायर जो है बिस्मिल्लाह अजीमाबादी ने, अजीमाबादी ने किया था। बिस्मिल्लाह अजीमाबादी का वास्तविक नाम जो है यह सैयद शाह मोहम्मद हसन था। 1901 में पटना से 30 किलोमीटर दूर हरदास बिघा गांव में पैदा हुए थे और यह गजल उर्दू में लिखी गई थी। 1922 में काजी अब्दुल गफ्फार की पत्रिका शबाब में यह छपी थी। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, चिटगांव शस्त्र छापामारी की योजना बनाई गई थी, तो सूर्यसेन के द्वारा योजना बनाई गई थी। चिटगांव जो चटगांव था वो शास्त्रागार ढाबे का मास्टर दा के नाम से प्रसिद्ध सूर्यसेन को आयोजित किया गया था। सूर्यसेन ने बंगाल में इंडियन रिपब्लिकन आर्मी आईआरए की स्थापना किया था। किसने किया था? सूर्यसेन, याद रखना इसको है। इसके सदस्य जो थे आनंद सिंह, अंबिका चक्रवर्ती, लोक लोकीनाथ और प्रतिलता वाडेकर।
गणेश दत्त, गणेश घोष, कल्पना दत्त, आनंद गुप्त और टगराबल प्रमुख थे। 18 अप्रैल 1930 को सूर्यसेन ने अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध की घोषणा कर देता। सूर्यसेन 1930 में, ध्यान रखिएगा, 1930 में अंग्रेजों के विरुद्ध जो है युद्ध की घोषणा कर देता। सूर्यसेन के नेतृत्व में आईआरए के सदस्य चटगांव जो शस्त्रागार है उस पर आक्रमण करके हथियारों पर कब्जा कर लिया जाता है। और फिर 1930 में आईआर के सदस्य जो है उसकी सेना के बीच में जो है संघर्ष हुआ और जिसमें 80 सैनिक और 12 क्रांतिकारी मारे जाते हैं। 16 फरवरी 1933 को सूर्यसेन को गिरफ्तार कर लिया जाता है और उसके ऊपर मुकदमा चलाया जाता है और फिर जाहिर सी बात है 1934 में फिर फांसी ही पड़ेगी। नेक्स्ट है, भारतीय क्रांति की जननी किसे कहा जाता है? भारतीय क्रांति की जननी, तो इसका सही आंसर होगा मैडम भिखाजी रुस्तम कामा। ध्यान रखिएगा, मैडम भिखाजी रुस्तम कामा को भारतीय मैडम कामा 1861 में जिनका जन्म होता है, माता पिता पेरेंट्स पारसी थे। सोराबजी फ्रेमजी पटेल इनके पिता थे। इनका विवाह रुस्तम के आर कामा से हुआ था, जो कि वकील और सामाजिक कार्यकर्ता थे। मैडम कामा ने राष्ट्रीय आंदोलन में महान अग्रणीय भारतीय नेता दादा भाई नौरोजी के निजी सचिव के रूप में सेवा की। बाद में कुछ देशभक्त विद्यार्थियों को यूरोपियन बौद्धिक लोगों के संपर्क में आकर स्वतंत्रता आंदोलन से ये जुड़ गई। 22 अगस्त अठारह उन्नीस सौ सात को जर्मनी के स्टुटगार्ट के आयोजन अंतर्राष्ट्रीय सोशलिस्ट सम्मेलन में इन्होंने भारतीय स्वाधीनता का झंडा जो है सर्वप्रथम फैलाया था, मतलब फहराया था। और यहां पे फहराया गया यह झंडा कलकत्ता झंडा में परिवर्तित रूप था। जो कलकत्ता झंडा का परिवर्तित रूप था वही यहां पे फहराया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो क्या है, मैडम कामा ने 1907 में प्रथम तिरंगा ध्वज कहां फहराया था? तो अभी जस्ट ऊपर ही पढ़े हैं, स्टुटगार्ट में। नेक्स्ट है, बंग भंग के बाद कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा असहयोग आंदोलन। जैसे ही बंग भंग आंदोलन, जो बंग भंग के बाद में जो जैसे बंग भंग समाप्त होता है उसके बाद जो है असहयोग आंदोलन शुरू हो जाता है। यानी ब्रिटिश सरकार ने 20 जुलाई 1905 को बंगाल विभाजन हो जाता है कर्जन के नेतृत्व में। उसके बाद में 7 अगस्त 1905 को कोलकाता से टाउन हॉल में एक ऐतिहासिक बैठक में स्वदेशी आंदोलन की विधिवत घोषणा कर दी जाती है। इसमें ऐतिहासिक बहिष्कार प्रस्ताव शुरू हो जाता है कि भाई अंग्रेजों का सब कुछ बहिष्कार करना शुरू कर दो, सारे सारे लोग। और इसके बाद जो है बंगाल के विभिन्न क्षेत्रों में बंग भंग पूरी तरीके से विरोध आंदोलन औपचारिक रूप से एकजुट होकर प्रारंभ हो जाता है। 16 अक्टूबर 1905 को बंगाल का विभाजन प्रभावी हो जाता है।
अब आपको कहीं भी कुछ भी पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, बस आप सुनिए, सारा चीज आपके दिमाग में रखा पड़ा हुआ, बस निकालने की कोशिश कीजिए वक्त आने के बाद में कंफ्यूजन ना हो। लॉर्ड कर्जन के द्वारा 1905 में, ध्यान रखिए, लॉर्ड कर्जन के द्वारा 1905 में बंगाल विभाजन रद्द किस वर्ष हुआ था? तो 1911 में रद्द हो गया था। 1905 में तो शुरू किया था, फिर बंगाल विभाजन 1911 में रद्द हो जाता। ब्रिटिश सम्राट जॉर्ज पंचम और महारानी मेरी भारत आगमन पर उनके स्वागत हेतु दिल्ली में एक दरबार का आयोजन किया जाता है। दिल्ली दरबार 12 दिसंबर 1911 को सम्राट के बंगाल विभाजन में रद्द घोषित किया। साथ ही कलकत्ता की जगह दिल्ली भारत की नई राजधानी बनाए जाने की घोषणा कर दी गई कि अब कलकत्ता में नहीं होगी राजधानी, अब दिल्ली होगी। इसी के अनुरूप बंगाल में एक नए प्रांत के रूप में पुनर्गठित किया गया। उड़ीसा बंगाल उड़ीसा बंगाल और बिहार तीनों उस टाइम में एक क्षेत्र था, तो उड़ीसा तथा बिहार इससे अलग कर दिया गया। असम में एक नया प्रांत बना दिया गया, जैसे कि उसकी स्थिति 1874 में थी, तथा सिलहट में इसे जोड़ दिया गया था। एक पश्चिमी असम और एक पूर्वी असम, और इसका मुख्यालय जो है ढाका बना दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? कांग्रेस के स्वराज प्रस्ताव 1905 में पारित किया गया। इस प्रस्ताव का उद्देश्य क्या था? इसका स्वशासन सुनिश्चित करना था। बस कांग्रेस के स्वराज संबंधी प्रस्ताव जो था सर्वप्रथम 1905 में बनारस अधिवेशन में चर्चा होना शुरू हुआ। 1906 में कलकत्ता अधिवेशन में पूर्ण रूप से पारित कर दिया गया था और इस प्रस्ताव के बाद स्वदेशी बहिष्कार और राष्ट्रीय शिक्षा संबंधी प्रस्ताव भी पारित कर दिए गए। स्वदेशी जो है पूरे तरीके से जो है उसको क्या करना है, बहिष्कार करना है। शिक्षा संबंधी प्रस्ताव को भी जो है इन्होंने पारित कर दिया। नेक्स्ट है, 20वीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस में विभाजन की प्रक्रिया जो है शुरू हुई, तो इसका सही आंसर होगा कांग्रेस आंदोलन की रणनीतियों पर सही। उसके बाद कांग्रेस के आंदोलन के उद्देश्य पर यह भी सही, कांग्रेस के आंदोलन में लोगों की भागीदारी पर यह भी सही। 20वीं सदी के प्रारंभिक वर्षों में कांग्रेस के विभाजन का एक प्रमुख कारण जो था वो क्या था? नरमपंथी अपने रणनीतियों, उद्देश्यों और आम जनता को अपने साथ रखने में असफल होना था। नरमपंथियों ने आम जनता के बीच काम नहीं किया। नरमपंथी राजनीतिक घटनाओं के अनुरूप अपनी रणनीति में फेरबदल नहीं कर पाते थे। वे यह महसूस कर सकते कर सके कि उनकी उपलब्धि ने ही उनकी राजनीति का अव्यवहारिक बना दिया था। नरमपंथी गर्मपंथी की सोच अनुमानिक पारस्परिक मतभेद की दृष्टि से जो थी राष्ट्रवादी दृष्टिकोण दोनों के साथ में गलत थे। नरमपंथी यह समझ नहीं पाए कि सरकार गर्मपंथियों के भय के कारण ही उनसे बातचीत कर रही है और गर्मपंथी यह नहीं समझ पाए कि उनके संघर्ष से नरमपंथी उनके लिए कवच का काम कर सकते थे। फलस्वरूप 1907 में जब सूरत का अधिवेशन हुआ तो कांग्रेस का विभाजन हो गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं छियासठ नंबर में। छियासठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, इसको ध्यान से देखिए। मुसलमान यदि खुश और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्तियों का महत्ता बचा बचाव होगा, यह किसने लिखा था? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि हंटर ने लिखा था कि मुसलमान यदि खुश और संतुष्ट हैं तो भारत में ब्रिटिश शक्तियों का महत्व बचाव होगा, यह हंटर ने कहा था। अपनी पुस्तक द इंडियन मुसलमान में यह लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, किसने यूरोपियन नील बगान मालिकों, ध्यान रखिएगा नील बगान मालिकों के द्वारा किसानों के शोषण की तरफ से गांधी जी का ध्यान जो है आकर्षित किया था? तो इसका सही आंसर होगा राजकुमार शुक्ल। ऊपर में ही बताए थे राजकुमार शुक्ल जो थे यूरोपीय नील बगान मालिकों के द्वारा किसानों के शोषण की तरफ से गांधी जी का ध्यान आकर्षित किया था। और उन्नीस सौ छियासठ में कांग्रेस में लखनऊ में अधिवेशन चल रहा था तो वहां जाके राजकुमार शुक्ल जी गांधी जी से मिले और उन्होंने कहा कि चंपारण आइए, चंपारण में तीन कठिया पद्धति लगा दी गई है, यानी कि एक बीघा में तीन कट्ठे पे नील की खेती करना अनिवार्य है और किसानों की स्थिति बहुत खराब हो चुकी है। उसके बाद राजकुमार शुक्ल के आग्रह के बाद गांधी जी चंपारण जाते हैं और चंपारण में जाने के बाद जब देखते हैं तो सच में वहां की किसानों की हालत खराब हो जाती है और गांधी जी का पहला सत्याग्रह जो है बिहार के चंपारण से ही शुरू हो जाता है। नेक्स्ट आते हैं अड़सठ नंबर क्वेश्चन में। अड़सठ नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार के कहां से प्रारंभ किया था? तो इसका चंपारण अभी जस्ट बताए हैं। उपयुक्त घटना जो है ऑलरेडी बता ही चुका हूं, इसमें तो कुछ बताने की जरूरत ही नहीं, सब भूमि उमी सब बता दिया हूं, तीन कठिया पद्धति भी बता ही दिया हूं, आप खुद पढ़ लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है उनहत्तर नंबर, बिहार में कौन से स्थान में गांधी जी ने अपना प्रथम सत्याग्रह किया था? यह भी वही चंपारण है, देख लीजिए रिपीटेड क्वेश्चन है, हमेशा आ रहा एक ही एक ही क्वेश्चन। चंपारण नील आंदोलन के राष्ट्रीय नेता कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा ए, यानी कि महात्मा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, 1936 में लखनऊ में अखिल भारतीय किसान सभा का प्रथम अध्यक्ष किसे चुना गया था? तो इसका सी यानी स्वामी सहजानंद सरस्वती। 1936 में जब लखनऊ में अखिल भारतीय किसान कांग्रेस की स्थापना हुई तो उसका नाम बदलकर अखिल भारतीय किसान सभा कर दिया गया था 1936 के लखनऊ के अधिवेशन में। और बिहार प्रांतीय किसान सभा के संस्थापक स्वामी सहजानंद सरस्वती इसके अध्यक्ष और आंध्र में किसान आंदोलन की अगुवाई और कृषि क्षेत्र में समस्याओं के विद्वान एजी रंग, ध्यान रखिएगा एजी रंगा इसके महासचिव चुने गए। और फैजपुर में कांग्रेस सत्र के साथ में अखिल भारतीय किसान का भी दूसरा सत्र चला जिसकी अध्यक्षता एनजी रंगा ने ही किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है जरा उसको देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे ध्यान लगाते हैं। बहत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कहता है, अखिल भारतीय किसान कांग्रेस का गठन किया गया था, तो इसका सही आंसर 1936 में किया गया था। अभी जस्ट पढ़े थे, 1936 में लखनऊ अखिल भारतीय किसान की स्थापना की गई थी, जिसका नाम आगे चलकर अखिल भारतीय किसान सभा कर दिया गया था। और बिहार प्रांतीय किसान सभा के संस्थापक जो थे वो स्वामी सहजानंद सरस्वती थे, जिनके अध्यक्षता में जो है आंध्रा में किसान आंदोलन के अगुवाई और कृषि क्षेत्र की समस्या विद्वान एजी रंगा ने किया था। और आगे चलकर कांग्रेस का दूसरा सत्र भी शुरू होता है। ये रिपीटेड क्वेश्चन देखिए आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। वह कौन सी जगह थी जहां अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था? तो वो लखनऊ थी जहां पे हुआ था। डिटेल अभी जस्ट बता दिया हूं। स्वामी सहजानंद सरस्वती भूमि और जलमार्ग के राष्ट्रीयकरण की मांग के लिए अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा का गठन किया था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, उनकी मृत्यु के ठीक पहले, जैसे इनकी मृत्यु हुई थी इनके ठीक पहले शुरू हुई थी, ऑप्शन नंबर ए। अखिल भारतीय किसान सभा का गठन जो है वो क्या किया थे? स्वामी स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा 1936 में किया गया था। तीन और छह उन्नीस सौ अड़तालीस को, तीन और छह जुलाई 1948 को अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा संविधान का अंगीकार किया गया था। स्वामी सहजानंद की मृत्यु वर्ष 1950 में हुई। अतः स्पष्ट है कि स्वामी सहजानंद सरस्वती ने अखिल भारतीय संयुक्त किसान सभा के गठन अपनी मृत्यु के ठीक पहले इन्होंने। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस, भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही आंसर होगा लाला लाजपत राय। भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस यानी कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना जो है ये एनएम जोशी ने किया था। अब देखिए यहां पे क्या है, अध्यक्ष पूछ रहा है तो अध्यक्ष तो पूछ चुका है, तो अध्यक्ष तो आपको पता हो गया लाला लाजपत राय, लेकिन अगर पूछेगा इसकी स्थापना किसने किया यह भी पूछ सकता है, तो आपको बताना होगा कि एम एनएम जोशी के द्वारा 1920 में बंबई में की गई थी। कहां पे? तो बंबई में। 1919 में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किया गया था। तो 1919 में क्या था? तो अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन की स्थापना किया गया था। इसलिए भारतीय श्रमिक संगठन आपस में संगठित होने का फैसला किया और इसके प्रथम अध्यक्ष जो हुए वो लाला लाजपत राय थे तथा इसके उपाध्यक्ष जो होंगे वो जोसेफ बेप्टिस्टा और महामंत्री दीवान चमनलाल बजाज थे। और इस संगठन का प्रथम विभाजन जो हुआ था वो हुआ था 1929 में नागपुर अधिवेशन में प्रथम विभाजन हो गया था इस संगठन का, और इस समय जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे। नेक्स्ट आते हैं, ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय था, तो इसका सही आंसर होगा 1926 से उन्नीस सौ उनचालीस। ट्रेड यूनियन आंदोलन क्रांतिकारी चरण का जो समय था वो 26 से उनचालीस वर्ष माना जाता है। 26 से यानी 1926 से उन्नीस सौ उनचालीस तक माना जाता है। इस दौरान एम एन राय और मुजफ्फरपुर और अहमद श्रीपाद ए डिंगोड, शौकत उस्मानी आदि भारत के ट्रेड यूनियन के प्रमुख नेता माने जाते हैं। तो इतना ध्यान नहीं रखना, बस इतना ध्यान रखना है कि यह चरण जो है कब सबसे जो है क्रांतिकारी माना जाता है, तो 26 से उनचालीस। और रॉलेट एक्ट भारत में लागू किया गया था, कब किया गया था रॉलेट एक्ट? तो याद रखिएगा 1919 में।
1919 में रोलेट एक्ट लागू कर दिया गया था। क्या था? भारत में बढ़ रही क्रांतिकारी गतिविधियों को कुचलने के लिए, जो क्रांतिकारी गतिविधियाँ उस टाइम में बढ़ते जा रही थी तो उसको कुचला कैसे जाए, इसलिए रोलेट एक्ट को लाया गया था। सरकार ने 1917 में न्यायाधीश के सिडनी रोलेट एक्ट की अध्यक्षता में एक समिति को गठित करता है, जिसका उद्देश्य क्या होता है कि आतंकवाद को कुचलने के लिए एक प्रभावी योजना का निर्माण करना था। और इसके सुझाव पर मार्च 1919 में पारित विधेयक जो रोलेट एक्ट के नाम से जाना जाता है, रोलेट एक्ट अधिनियम के द्वारा अंग्रेजी सरकार जिसको चाहे जब चाहे बिना मुकदमा चलाए जेल के अंदर रख सकती है। यही था रोलेट एक्ट 1919, क्योंकि किसी भी हालत में जिस तरीके से क्रांतिकारी गतिविधियाँ बढ़ रही थी, अंग्रेजों की हालत खराब हो रही थी, तो इसको देखते हुए अंग्रेजों ने देखा कि ऐसे कैसे इसको समाप्त किया जा सकता है, क्योंकि छल बल कल से तो कर नहीं सकता था। तो उसने क्या किया, सीधे रोलेट एक्ट 1919 को लाकर रख दिया। अब क्या हो गया कि ये रोलेट एक्ट आते ही अब ये हो गया कि किसी की कोई सुनवाई नहीं, कोई तारीख नहीं, कोई फैसला नहीं, सीधा जब दिल चाहे जिसको चाहे उठाओ और जेल के अंदर डाल दो, कोई बोलने वाला नहीं, कोई सुनने वाला नहीं, कोई कहने वाला नहीं था। इसीलिए इस कानून को जो है बिना वकील, बिना अपील और बिना दलील का कानून भी कहा गया है। और रोलेट एक्ट 1919 को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, जलियांवाला बाग में प्रदर्शन के लिए क्यों लोग जमा हुए थे? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि किचलू और सत्यपाल को बंदी बनाने के विरोध में प्रदर्शन हो रहा था। किसके किसके? किचलू और सत्यपाल, इस दोनों को जो बंदी बना दिए गए थे, इसके लिए विरोध प्रदर्शन हो रहा था जलियांवाला बाग हत्याकांड में 1919 में, जो कि जनरल डायर ने लगातार निर्दोष पर जो है ताबड़तोड़ गोलियाँ चला दी गई थी। इसको थोड़ा डिटेल से अब चर्चा कर देते हैं, तो बता तो दिए हैं लेकिन डिटेल से ताकि आपको समझ में आ जाए। रोलेट एक्ट मार्च 1919 में लागू हो जाता है। इसी टाइम में जलियांवाला हत्याकांड में के टाइम में ही रोलेट एक्ट को लागू कर दिया जाता है, जिसके विरुद्ध में गांधी जी 6 अप्रैल 1919 को देशव्यापी हड़ताल का आयोजन कर देते हैं। यहां से हड़ताल शुरू होता है गांधी जी का। जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 में शांतिपूर्ण रूप से जनसभा में जनरल डायर जो है नरसंहार कराना शुरू कर देता है। असहयोग आंदोलन उसके बाद 1920 में, सांप्रदायिक अवार्ड 1932 में और साइमन कमिश्नर को भारत आना 1928 में, ये सारी की सारी घटना और यही जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद से यहां के बाद में चाहे गुरु रविंद्रनाथ टैगोर और महात्मा गांधी दोनों अपनी जो है सर की उपाधि को इन्होंने त्याग दिया था। केसरी हिंद की उपाधि जो थी इन्होंने छोड़ दिया था। नेक्स्ट आते हैं, लंदन में 13 मार्च 1940 को सर माइकल ओ ओ डायर को गोली से मारकर हत्या कर दी थी। जनरल डायर जो थे वो क्या किए थे, 1919 में जलियांवाला बाग हत्याकांड में जो सभा कर रहे लोग बिल्कुल शांति से थे, उनके ऊपर गोलियाँ चलाई गई थी। इन्हीं को जो है लंदन में गोली मारते हैं। कौन मारते हैं? तो उधम सिंह मारते हैं। जाके लंदन में जाके इनको गोली मार दिया जाता क्योंकि उन्हें कसम खा लिया था कि किसी भी हालत में जो है जनरल डायर को मारना है तो मारना है, जमीन में मारूं, आसमान में मारूं, इस देश में मारूं, उस देश में मारूं, मारना है तो बस मारना है। और 1940 में पंजाब के क्रांतिकारी नेता उधम सिंह ने जलियांवाला बाग हत्याकांड नरसंहार को बदल देता है। और इस हत्याकांड के समय में पंजाब के गवर्नर जो रहते हैं वो माइकल और डायर रहते हैं, जनरल डायर रहते हैं। लंदन में इनकी हत्या कर दी जाती है और इन्हीं की गिरफ्तारी के बाद में फिर उधम सिंह को जो है मृत्युदंड दे दिया जाता है। महात्मा गांधी के खिलाफ, महात्मा गांधी के खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया? खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया महात्मा गांधी ने? तो इसका सही आंसर है गांधी जी ने अंग्रेजों के खिलाफ अपने आंदोलन को भारतीय मुसलमानों का सहयोग प्राप्त करना चाहा था। यानी कि अंग्रेजों के द्वारा तुर्की साम्राज्य का विभाजन करने के विरुद्ध में खिलाफत आंदोलन प्रारंभ होता है। दिल्ली 23 नवंबर 1919 को होने वाले खिलाफत कमेटी के सम्मेलन में अध्यक्षता महात्मा गांधी को प्रदान की गई। दिसंबर 1919 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अमृतसर अधिवेशन के खिलाफ खिलाफत आंदोलन को और अधिक बढ़ावा मिला। गांधी जी ने इसे हिंदू मुस्लिम एकता में एक स्वर्णिम अवसर के रूप में यहां देखना शुरू करते हैं, जो आगे चलकर 100 वर्षों में प्राप्त नहीं हो सकता था। तद अनुसार उन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध आंदोलन और भारतीय मुसलमानों के सहयोग प्राप्त करने के लिए खिलाफत आंदोलन का समर्थन करना शुरू कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के असहयोग आंदोलन किस वर्ष प्रारंभ हुआ था? तो इसका सही आंसर है 1920 को। 1920 यानी कि रॉलेट एक्ट 1919 को आया था, जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में हुआ था, उसके बाद ही असहयोग आंदोलन हो गया। अब बताइए, क्या कभी बोलिएगा? कभी किताब पढ़ने की जरूरत है? कभी लूसेंट पढ़ने की जरूरत है? कभी याद करने की जरूरत है? कुछ भी नहीं करने की जरूरत है, बस मेरी बात को सुनिए और अंदर तक ले जाइए, क्योंकि इतनी बार रिपीट हो जाएगी कि आपको याद हो जाएगा। 1920 में कलकत्ता में कांग्रेस के एक अधिवेशन में यह पास होता है कि असहयोग संबंधी प्रस्ताव को 1920 में नागपुर में हुए कांग्रेस वार्षिक जो अधिवेशन होता है उसमें यह पुष्टि कर दी जाती है 1920 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी जी के असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ की गई थी? यह भी वही आंसर है, रिपीटेड क्वेश्चन है, 1920 में ही। थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं एक बार फिर से आ गया ताकि आपको भी याद हो जाए, हमें थोड़ा बोलना ज्यादा पड़े लेकिन आपको याद हो जाए। गांधी जी के द्वारा असहयोग आंदोलन 1 अगस्त 1920 को प्रारंभ किया गया था। पश्चिमी भारत, बंगाल, उत्तरी भारत असहयोग आंदोलन को अभी पूर्व सफलता मिली थी। असहयोग आंदोलन के दौरान मोतीलाल नेहरू, लाला लाजपत राय, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जवाहरलाल नेहरू, राजेंद्र प्रसाद न्यायालय का बहिष्कार करके आंदोलन में कूद गए। सारे लोग न्यायालय का बहिष्कार करके इस आंदोलन में कूद जाते हैं। नेक्स्ट है, किस क्षेत्र में राहुल संकृत्यायन 1920 में असहयोग आंदोलन में सक्रिय थे? तो छपरा में, ये बिहार के थे और किस, मतलब किसानों के नेता ही कहलाते हैं, जैसे स्वामी सहजानंद हैं सरस्वती।
नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। राहुल संकृत्यायन अठारह से उन्नीस में अपनी शिक्षा बनारस से पूर्ण की थी और 1912 में साधु बन गए थे। 1912 आते थे, साधु बन गए और अपना नाम बाबा रामोदर दास रखा गया। तो अगर राहुल संकृत्यायन बाबा रामोदर दास है तो दोनों इक्वल है। इन्होंने 1921 में असहयोग आंदोलन में भाग लिया, छह महीने के बाद जेल हुई और इस असहयोग आंदोलन के समय छपरा में ये सही जो थे ये सक्रिय थे और 1922 में छपरा डीसी में इन्होंने अध्यक्ष चुन लिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है उसको देखते हैं। किस घटना के बाद महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन में अपनी हिमालय जैसी भूल बताई थी? किस घटना के बाद? तो ज़ाहिर सी बात है चौड़ा चौड़ी में। चौरा चौड़ी उत्तर प्रदेश के गोरखपुर के पास में एक कस्बा है, एक नगर है, एक जगह है, एक गाँव है, जहाँ पे 5 फरवरी 1922 को आंदोलनकारियों की भीड़ ने ब्रिटिश शासन के पुलिस चौकी में आग लगा दी जाती है, जिसमें 22 पुलिस कर्मचारी जो है ज़िंदा जलकर मर जाते हैं। गांधी जी इस घटना की निंदा करके असहयोग आंदोलन स्थगित कर देते हैं और गांधी जी ने इस घटना को हिमालय जैसी भूल कही है। तो ध्यान रखिएगा, हिमालय जैसी भूल किसने कही है? तो महात्मा गांधी ने। कौन से आंदोलन को? तो चौड़ा चौड़ी की घटना जो हुई थी उसको जो है हिमालय जैसी भूल कही गई थी और यहां से असहयोग आंदोलन अपना वापस ले लिया था। असहयोग आंदोलन के दौरान किस किसने पटना कॉलेज छोड़ा जबकि उसकी परीक्षा के केवल 20 दिन ही बचे हुए थे, लेकिन उन्होंने जो है असहयोग आंदोलन के चलते पटना कॉलेज को छोड़ दिया। तो इसका सही आंसर होगा जयप्रकाश नारायण ने। बिहार के सारण के सिताब दियारा, सारण जो कि छपरा है अभी, इसमें स्वतंत्रता सेनानी के रूप में जयप्रकाश नारायण ने असहयोग आंदोलन के दौरान पटना कॉलेज छोड़ दिया और जबकि उनकी परीक्षा के केवल 20 दिन बचे थे। इसके पश्चात उन्होंने कांग्रेस के द्वारा संचालित बिहार विद्यापीठ में प्रवेश ले लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। छियासी नंबर क्वेश्चन क्या कहता है? स्वराज दल की स्थापना असफलता के बाद हुई थी। कौन सी असफलता के बाद हुई थी? तो असहयोग आंदोलन की असफलता हो गई थी। क्यों? क्योंकि चौरा चौरी कांड की घटना हो गई थी, जिसकी वजह से महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया था। असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद में स्वराज पार्टी की जो है खिलाफत जो है मार्च 1923 में सी आर दास मोतीलाल नेहरू ने किया था। सी आर दास इसके अध्यक्ष थे और मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव थे। स्वराज पार्टी में अपने कांग्रेस के अभिन्न हिस्से के रूप में प्रचारित किया, साथ में अहिंसा और असहयोग के प्रति जो है वचनबद्धता को दोहराया। नेक्स्ट है, स्वराज दल की स्थापना किसने की? इसका सही आंसर होगा option number D, Chittaranjan Das और मोतीलाल नेहरू ने। ध्यान रखिएगा, स्वराज दल की स्थापना चितरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने किया था। आइए इसके डिटेल से जानते हैं क्या है। असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद में, असहयोग आंदोलन क्यों असफल हो गया? क्योंकि चौड़ा चौड़ी की घटना होगी। बार बार मैं रिपीट इसलिए थोड़ा सा डिटेल से कर देता हूं, जरूरत नहीं है, मैं आराम से बोलते हुए निकल जाऊँ, लेकिन आपके दिमाग के अंदर फिट कर देना चाहता हूँ ताकि अगर क्वेश्चन आयोग यहाँ से उठाए, और उठाएगा ही आयोग क्वेश्चन, कहाँ से हिस्ट्री लाएगा क्वेश्चन, इससे आगे कहाँ से ला सकता है, और अगर हार्ड क्वेश्चन देगा तो फिर ये कैसे वो कर सकता है कि आप साइंस वाले स्टूडेंट को बाहर निकाल दे, कॉमर्स बैकग्राउंड वाले को बाहर निकाल दे और सिर्फ आर्ट्स वाले को ले, ऐसा नहीं कर सकता। तो क्वेश्चन इसी के इर्द गिर्द घूमना है, बस आपके दिमाग में अच्छे तरीके से इसलिए फिट कर देता हूं कि अगर आयोग क्वेश्चन उठाता है तो करारा जवाब आप दीजिए, एकदम दबा के जवाब दीजिए। किसी का गलती हो तो हो जाए, अपना गलती ना होना चाहिए, बस इसका ख्याल रखिए। तभी आप मेंस दीजिएगा, और जब मेंस दीजिएगा तभी इंटरव्यू कॉल आएगा, और जब इंटरव्यू कॉल आएगा तभी प्रॉपर रैंक मार के एसडीएम पोस्ट पे जाके बैठिएगा, जहां आपका जन्मसिद्ध अधिकार है बैठने का। चलिए, असहयोग आंदोलन की असफलता के बाद में स्वराज पार्टी के खिलाफत स्वर, स्वराज पार्टी का गठन होता है 1923 में, किसके साथ में? आरसी दास और मोतीलाल नेहरू। आरसी दास इसके अध्यक्ष होते हैं, मोतीलाल नेहरू इसके महासचिव होते हैं। स्वराज पार्टी कांग्रेस के अभिन्न हिस्से के रूप में प्रचारित होती है, साथ ही अहिंसा और असहयोग के प्रति जो है अपनी वचनबद्धता को दोहराए। नेक्स्ट रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। Nehru report fill in the blanks की अध्यक्षता में एक कमेटी के द्वारा तैयार किया गया था और इसका, इसका विषय था, इसका सही आंसर जो होगा option number C Motilal Nehru, Bharat के संवैधानिक व्यवस्थाएं। यानी कि साइमन कमीशन के नियुक्त करने के बाद अनुदार पंत जो थे राज्य सचिव यानी कि लॉर्ड, एक मिनट, हाँ, लॉर्ड बिरकेनहेड के अनुसार से भारतीय लोग संवैधानिक सुधार के लिए ठोस प्रस्ताव बनाने का असमर्थ थे। भारतीय लोग के लिए ठोस प्रस्ताव बनाने के लिए बिल्कुल असमर्थ थे। इन्होंने कहा कि भारतीय ऐसी संविधान बनाने में असमर्थ हैं जिसकी सभी भारतीयों की व्यापक राजनीतिक समर्थन प्राप्त हो। इस चुनौती को भारतीय द्वारा स्वीकार किया गया और एक योजना को अंतिम रूप देने के लिए फरवरी और मई और अगस्त 1928 को सर्वदलीय अधिवेशन का आयोजन किया गया। मोतीलाल नेहरू की अध्यक्षता में आठ सदस्यीय समिति के जो है अगस्त 1928 में प्रस्ताव संविधान को प्रारूप प्रस्तुत किया। इसको मोतीलाल नेहरू के नाम पर नेहरू रिपोर्ट के नाम से भी जाना जाता। तो ध्यान रखिएगा, अगर नेहरू रिपोर्ट किसके नाम पे है तो कभी कंफ्यूज मत कीजिएगा। इसका सबसे जो रूट्स है, जो क्रस है इस पूरे का व्याख्या का, तो इसमें यही है कि नेहरू रिपोर्ट किसके नाम पे है, तो मोतीलाल नेहरू। कभी भी आप जवाहरलाल नेहरू मत लिख दीजिएगा, प्लीज प्लीज, मोतीलाल नेहरू उनके पिताजी के नाम पे, कभी भी जवाहरलाल नेहरू के नाम पे नहीं। तो मोती जो नेहरू रिपोर्ट है वो जो है बाद में जाना गया। मोतीलाल नेहरू इस रिपोर्ट के लेखक थे और सांप्रदायिक आधार पर अलग निर्वाचन मंडल की मांग को अस्वीकार कर दिया गया था। इसके अतिरिक्त अन्य सिफारिश की गई थी, जैसे कि सब वयस्क के लिए मताधिकार का सुविधा हो जाए, महिलाओं के लिए समान अधिकार का हो जाए, यूनियन यानी जो संगठन है बनाने वाले स्वतंत्र और धर्म के हर प्रकार के राज का पृथक्करण हो जाए। नेक्स्ट आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है उन्नीस सौ उनतीस में खुदाई खिदमतगार को किसने संगठित किया? तो इसका ऑप्शन सही जो होगा निवासी नंबर का, इसका आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अब्दुल गफ्फार खान। अब देखिए, उत्तर पश्चिमी प्रांत में खान अब्दुल गफ्फार खान के नेतृत्व में खुदाई खिदमत गार नामक स्वयंसेवक संगठन की स्थापना किया गया, जिन्हें लाल कुर्ती, ध्यान रखिएगा, रेड शर्ट, लाल कुर्ती के नाम से भी जाना जाता है। लाल कुर्ती संगठन पठानों के राष्ट्रीय एकता का नारा बुलंद किया, अंग्रेजों के स्वतंत्रता के लिए ब्रिटिश उपनिवेशवाद के विरुद्ध आंदोलन को संगठित किया और श्रमजीवियों के हालतों में सुधार की मांग की। ध्यातव्य हो कि यह अन्य प्रांतों में मुसलमान और सत्याग्रहों को अलग रखे, अलग रख रहे थे। उत्तर पश्चिमी जो सीमा प्रांत था, जिसमें मुसलमानों ने खान अब्दुल गफ्फार के नेतृत्व में सबने अवज्ञा आंदोलन का एक महत्वपूर्ण भूमिका भी इन्होंने निभाई थी। अब नेक्स्ट है प्रभावती देवी किस क्षेत्र से स्वतंत्रता सेनानी थी? तो इसका सही आंसर होगा पटना से थी प्रभा देवी। स्वतंत्रता आंदोलन में बिहार की महिलाओं की महत्वपूर्ण योगदान रहा है। इन महिलाओं में सरला देवी, प्रभावती देवी, राजवंशी देवी, सुनीता देवी, राधिका देवी प्रमुख हैं। प्रभावती देवी पटना के स्वतंत्रता संग्राम की सेनानी है। नेक्स्ट है गांधी इरविन समझौता हुआ था, इसका सही आंसर होगा 1931 में। गांधी इरविन समझौता 1931 में हुआ था। गांधी इरविन समझौता 5 मार्च 1931 में संपन्न हुआ और इस समझौता के अनुसार गांधी जी के नेतृत्व में कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने के लिए तैयार होगी। सभी युद्ध बंदियों जिनके विरुद्ध हिंसा का आरोप नहीं था सबको रिहा करने का आदेश दिया गया था और साथ साथ में विदेशी कपड़ों, शराब की दुकानों में शांतिपूर्ण धरना देने का अधिकार हो गया था गांधी इरविन समझौता में। इसके साथ साथ में जो है प्रमुख समुद्र प्रमुख जो समुद्री तटीय प्रदेश है बिना नमक कर दिए नमक बनाने की अनुमति हो गई थी कि अब आप नमक बनाइए, नमक कर देने की कोई जरूरत नहीं है। कांग्रेस के द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, ध्यान रखिएगा, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए तैयार हो गई, परंतु इस समझौते में जनता को निराश किया क्योंकि भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु को फांसी ना दिए जाने से जनता की मांग में उसमें सम्मिलित नहीं किया गया था कि किसी भी हालत में भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु इनको जो है फांसी देने के लिए उस, सम, उस जो पूरा डाटा बनाया गया था उसमें इसकी मांग नहीं उठाई गई थी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा गोलमेज सम्मेलन 1932 में हुआ था? तो इसका सही आंसर होगा तीसरा 1932 में हुआ था। आइए थोड़ा सा चर्चा करते हैं, हमेशा क्वेश्चन यहां से पूछता। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 1930 में हुआ था, याद रखिएगा। 1931 तक लंदन में आयोजित किया गया था। भारतीय उदारवाद दल, मुस्लिम लीग, हिंदू महासभा, दलित वर्ग, व्यापारी वर्ग तथा राज राजवाड़ों के प्रतिनिधित्व में भाग लिया था, किंतु कांग्रेस इसमें सम्मिलित नहीं हुई थी। प्रथम में कांग्रेस सम्मिलित बिल्कुल भी नहीं हुई थी। दूसरा गोलमेज सम्मेलन 1931 में हुई थी, पहला 1930 में हुई थी, दूसरा 1931 में हुई थी। दिसंबर 1931 तक चला था। इसमें कांग्रेस एकमात्र प्रतिनिधित्व के रूप में गांधी जी ने हिस्सा लिया था। तो अगर आपसे पूछेगा कि कौन से गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने हिस्सा लिया था, तो प्रथम मत बताइएगा, बल्कि बताइएगा दूसरे गोलमेज सम्मेलन में गांधी जी ने हिस्सा लिया था, क्योंकि प्रथम में तो कांग्रेस भी हिस्सा नहीं लिया था।
और लंदन में फिर से तीसरा गोलमेज सम्मेलन 1932 में हुआ था, जो कि 24 दिसंबर 1932 तक चला। कांग्रेस इसमें सम्मेलन को बहिष्कार कर दिया था, तो कांग्रेस इस सम्मेलन का ही बहिष्कार कर दिया था। पहले में कांग्रेस नहीं थी, दूसरे में महात्मा गांधी जो है सम्मिलित हुए थे और तीसरे में कांग्रेस इसे बहिष्कार कर दिया था। तो ये तीनों याद रखिएगा, हमेशा क्वेश्चन यहां से पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, जयप्रकाश नारायण किस पार्टी से जुड़े थे इनमें से? तो इसका सही होगा कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी। 1934 में कांग्रेस समाजवादी पार्टी का गठन कांग्रेस के भीतर ही जयप्रकाश नारायण, योगेंद्र शुक्ला, मीनू मसानी, आचार्य नरेंद्र देव आदि के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, बिहार सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे, तो इसका आंसर जयप्रकाश नारायण, अभी जस्ट ऊपर ही आपको बताया हूं। जयप्रकाश नारायण बिहार सोशलिस्ट पार्टी से जुड़े थे। 1931 में बिहार सोशलिस्ट पार्टी का गठन और गंगा शरण सिंह, राजवृक्ष बेनीपुरी, रामानंद मिश्र आदि ने किया था। नेक्स्ट है, जयप्रकाश नारायण किस नाम से पहचाने जाते हैं? तो इनका जो आंसर होगा वो आप ऑप्शन देख लीजिए। ऑप्शन जयप्रकाश लोकनायक के नाम से ये पहचाने जाते हैं, ये तो पता ही होगा आपको कि लोकनायक जयप्रकाश नारायण के नाम से। वर्ष 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्हें डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, अरुणा आसफ अली के साथ में मिलकर गुप्त रूप से भारतीय जनता को संगठित किया और 5 जून 1974 को पटना के गांधी मैदान में संपूर्ण क्रांति का आह्वान किया था 1974 में, और उन्नीस सौ अंठानवे में मरणोपरांत इन्हें भारत रत्न से सम्मानित भी किया गया था। नेक्स्ट है, प्रांतीय सरकार के का गठन निम्नलिखित में से किस अधिवेशन के तहत किया गया था? तो 1935 के अधिवेशन के तहत। अब थोड़ा सा इसको चर्चा कर लेते हैं और डिटेल से समझ लेते हैं। 1935 में भारतीय सरकार अधिनियम के आधार पर फरवरी 1937 में प्रांतीय विधानमंडल के चुनाव हुए, जिनमें कांग्रेस अपनी प्रतिद्वंदी दलों का सफाया कर दिया और पांच प्रांतों में, जैसे कि मद्रास में पैंसठ प्रतिशत मतों के साथ में दो सौ दो सौ पंद्रह में से एक सौ उनसठ सीट, बिहार में पचहत्तर प्रतिशत के साथ में एक सौ बावन में से अंठानवे सीट, और जो मध्य प्रांत था या बरार तो इकसठ प्रतिशत के साथ 112 में 70 सीट, और संयुक्त प्रांत यानी पैंसठ प्रतिशत मतों के साथ में 228 में से 134 सीट, ओडिशा में 60 प्रतिशत मतों के साथ में 60 में से 36 सीट पूर्ण बहुमत से प्राप्त किया। कांग्रेस बंबई में लगभग पूर्ण बहुमत, असम उत्तर पश्चिमी प्रांत में सबसे बड़े दल के रूप में उभरी। केवल बंगाल, पंजाब और सिंध में कांग्रेस सबसे बड़ा दल बनने से वंचित रही। कहां कहां? तो बंगाल, पंजाब और सिंध में। 1937 में कांग्रेस छह प्रांतों में मद्रास, संयुक्त प्रांत, मध्य प्रांत, बिहार, बंबई, उड़ीसा में अपनी सरकार गठित कर ली। अब यहां पे नोट है, बंबई में कांग्रेस का लगभग पूर्ण बहुमत जो है छप्पन प्रतिशत मतों के साथ में 175 से छियासी सीट मिला था। अयोध्या सिंह की पुस्तक भारत का मुक्ति संग्राम बंबई बंबई में भी कांग्रेस के पूर्ण बहुमत को दिखाया गया है, जो कि अन्य स्रोतों के अनुसार सही बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट है, भारत छोड़ो आंदोलन कब प्रारंभ हुआ था? तो इसका सही आंसर है 1942 में, 9 अगस्त 1942, तो याद ही रहने वाला है।
आइए डिटेल से थोड़ा देखते हैं। 7 अगस्त 1942 को बंबई के ऐतिहासिक ग्वालियर, ध्यान रखिएगा, ग्वालियर टैंक में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की वार्षिक बैठक हुई, जिसमें वर्धा प्रस्ताव, ध्यान रखिएगा, वर्धा प्रस्ताव यानी कि भारत छोड़ो की पुष्टि हुई थी और थोड़े बहुत संशोधन के बाद में 8 अगस्त 1942 को प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया और भारत के स्वतंत्रता संघर्ष के तहत अंग्रेजों के विरुद्ध भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ करने की घोषणा की गई। 9 अगस्त 1942 को भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ हुआ और आंदोलन आरंभ होते ही ऑपरेशन जीरो आवर के तहत गांधी जी और अन्य चोटी के कांग्रेस नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। जैसे ही भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ, वो ऑपरेशन जीरो, ध्यान रखिएगा, ऑपरेशन जीरो आवर के तहत गांधी जी और अन्य चोटी के नेता को गिरफ्तार कर लिया जाता और गांधी जी का गिरफ्तार करके सरोजनी नायडू सहित पूना के आखा पैलेस में रख दिया जाता है। 1942 में आंदोलन में सर्वाधिक प्रभाव बंबई, बंगाल, उड़ीसा, बिहार, यूपी, मद्रास में था, लेकिन समूचे देश की हिस्सेदारी इससे अवश्य थी। कहीं ना कहीं समूचे देश की हिस्सेदारी इसमें अवश्य जुड़ी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, करो या मरो का संबंध किस आंदोलन से है? तो इसका सही आंसर होगा भारत छोड़ो, करो या मरो। प्रश्नगत के अनुसार भारत छोड़ो आंदोलन का संबंध 8 अगस्त उन्नीस सौ क्या है बयालीस को है। भारत छोड़ो प्रस्ताव जो है कतिपय संशोधन के बाद में पास कर दिया गया। गांधी जी के द्वारा किया गया यह वक्तव्य विशेष रूप से महत्वपूर्ण था। संपूर्ण आजादी से कम किसी भी चीज की संतुष्टि होने वाला नहीं है। हमें संपूर्ण आजादी चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। और इस तरह से नमक स्टिक, शराबखोरी आदि खत्म करने का प्रस्ताव जो है कांग्रेस अंग्रेज सरकार दे, किंतु मेरे शब्दों में होंगे आजादी से कम कुछ भी नहीं। मतलब क्या, हमें सिर्फ ये नहीं चाहिए कि नमक से छोड़ दो, शराबखोरी छोड़ दो, इससे हमें कोई मतलब नहीं। हमें संपूर्ण आजादी चाहिए और इससे ज्यादा हम कुछ भी नहीं चाहते हैं, बस आजादी चाहिए। और मैं आपको मंत्र देता हूं, करो या मरो, या तो करो या तो फिर चले जाओ। इस मंत्र का आशय था या तो हम भारत को आजाद कराएंगे या फिर आजादी प्रयास में दिवंगत हो जाएंगे। मतलब क्या है, भगवान को प्यारे हो जाएंगे, दुनिया से चल देंगे। नेक्स्ट है, बलदेव सहाय ने महाधिवक्ता के पद से त्यागपत्र दे दिया था 1942 को। अगस्त प्रस्ताव आता है 1940 को। क्रिप्स मिशन 1942 को। असफलताओं ने अंततः भारत छोड़ो आंदोलन को जन्म दे ही दिया। इस देश ने राष्ट्रीय सरकार की स्थापना की मांग की। अस्वीकार किए जाने पर 7 अगस्त 1942 को बंबई के ग्वालियर टैंक के मैदान से अखिल भारतीय कांग्रेस के वार्षिक बैठक में वर्धा प्रस्ताव यानी कि भारत छोड़ो वर्धा प्रस्ताव की पुष्टि कर दी गई। भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942 को शुरू होता है और ब्रिटिश सरकार कांग्रेस की सभा उच्च स्तरीय नेताओं का ऑपरेशन जीरो आवर के तहत जो है सबको गिरफ्तार कर ली जाती है। और इसी विरोध में बिहार के अधिवक्ता बलदेव सहाय 1942 में जो है अपना त्यागपत्र सौंप दे देते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 9 अगस्त 1942 को गिरफ्तार करके भेजा गया, तो इसका सही आंसर होगा बांकीपुर जेल में। 9 अगस्त 1942 को गांधी और अन्य प्रमुख कांग्रेसी नेताओं को बंदी बना लिया गया। गांधी जी सरोजनी नायडू को पूना के आखा महल में नजरबंद रखा गया। ध्यान रखिएगा, गांधी जी और सरोजनी नायडू को कहां पे, तो हमेशा एकदम याद रखिएगा कि आखा, आखा महल में नजरबंद करके रखा गया। कांग्रेस कार्य समिति सदस्य नेहरू, अब्दुल कलाम आजाद, गोविंद बल्लभ पंत, डॉक्टर प्रफुल्ल चंद्र घोष, डॉक्टर पट्टाभी सीतारमन, डॉक्टर सैयद महमूद, आचार्य कृपलानी को अहमदनगर किले में रखा गया था। और कांग्रेस के कार्य समिति के सदस्य डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बंबई नहीं आए थे, अतः उन्हें जो है पटना में ही गिरफ्तार करके पटना के बांकीपुर जेल में नजरबंद कर दिया गया था। तो ध्यान रखना यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की थी? तो इसका सही आंसर होगा सुभाष चंद्र बोस ने। उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी संकट के बाद में कांग्रेस की अध्यक्षता से त्यागपत्र के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की और इस संगठन वामपंथी विचारधारा पर आधारित था, वाम, वामपंथी विचारधारा पर आधारित था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस कौन जुड़े थे और आईएनए आंदोलन के साथ भी जुड़े रहे? तो इसका सही आंसर होगा शीलभद्र याजी। यानी कि शीलभद्र याजी बिहार के एक स्वतंत्रता सेनानी थे जो महात्मा गांधी सुभाष चंद्र बोस से जुड़े हुए थे। याजी अखिल भारतीय फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना के लिए सुभाष चंद्र बोस से जुड़े और आईएनए आंदोलन के साथ भी इन्होंने जुड़े हुए रहा। एक क्वेश्चन ये मैंने छोड़ दिया था, ये मैं आपको बता दूं, फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना किसने की? तो इसका सही आंसर सुभाष चंद्र बोस ने। बस इतना याद रखें, उन्नीस सौ उनचालीस में त्रिपुरी संकट के अध्यक्षता के त्यागपत्र के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की और इसके संगठन जो थे वो कहां क्या थे, विचारपंथी विचारधारा के थे। तो आज का जो है ये सेशन फर्स्ट था, फर्स्ट पार्ट था, हमने हंड्रेड क्वेश्चन को डिटेल से चर्चा किया, व्याख्या सहित हमने कोशिश की आपको बताने की, और हमें उम्मीद है कि आपको मजा आएगा। आप इसको डेली देखिए, क्योंकि यहां से चालीस से पचास परसेंट क्वेश्चन यहीं से आकर टकराएंगे कहीं ना कहीं। आप देखिएगा सिक्सटी सिक्स में बैठिएगा और मैं आपको खुद प्रमाण दूंगा कि देखिए ये क्वेश्चन इस साल से पूछा हुआ है। और हो सके तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, इतना तो जरूर आप कर दीजिए, कम से कम इतना हक बनता है कि आप जरूर शेयर कीजिए। और हाँ, अगर कोई प्रॉब्लम हो तो जरूर कमेंट कीजिए, कैसा वीडियो लगा हमें जरूर बताइए, क्या परिवर्तन करना हमें बताइए, और नेक्स्ट वीडियो आपको क्या चाहिए इसका जरूर कमेंट बॉक्स में चर्चा कीजिए। देर जरूर कमेंट करते हैं लेकिन पढ़ तो जल्दी सबका लेते हैं और सबको जो है जवाब देते हैं, तो प्लीज दीजिए। थैंक यू, नमस्कार।